नमस्कार बच्चों, मैं मनोज शुक्ला स्वागत करता हूँ आप सभी का इस चैनल पर। और जैसे कि आप सभी को पता है, हम केमिस्ट्री का CRASH COURSE देख रहे थे और उसमें ऑर्गेनिक हम कवर कर रहे थे। तो हमने अमाइंस पूरा कवर कर लिया था पहले ही, उसे दो पार्ट में कवर किया है, ALCOHOL PHENOL ETHER अब कवर करने जा रहे हैं। और इसको मैं दो तीन पार्ट में कवर करूँगा, चैप्टर बहुत बड़ा है क्योंकि, है ना। तो आज मैं मेथड ऑफ प्रिपरेशन में हम जाएंगे ओ एम डी एम, यानी एल्कीन से बनाने की जो तीन मेथड है उन पर बात करेंगे। ओ एम डी एम हो गया, एच बी हो गया, और जो एसिड कैटेलाइज्ड हाइड्रेशन है उस पर बात करेंगे, है ना। लंबी प्रोसेस भी थोड़ी सी, क्योंकि रिएक्शन मैकेनिज्म भी इसमें समझाना पड़ता है और कुछ क्वेश्चन भी अपन देखेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देर किए। देखिए सबसे पहले क्योंकि हम अल्कोहल की, है ना, प्रिपरेशन पढ़ रहे हैं, तो आपको अल्कोहल के बारे में कुछ कुछ तो पता होना चाहिए कि कैसे क्या दिखता है। मैं ज़रा पेन ले लूँ, उसके बाद आप यहाँ पे ध्यान देंगे। देखिए पहला तो ये तो आपको मालूम है कि आर ओ एच, जहाँ पर आपको पता है कि आर हमारा कुछ और नहीं है, कोई भी अल्काइल हो सकता है, और ये ओ एच का सिंबल है, यानी ये एल ओ एच हो गया क्या, अल्कोहल का सिंबल है, ठीक है। उसको वहां पर क्या लिखते हैं आईयूपीएसी नेमिंग में, वो फर्दर अलग कहानी, ऑल लिखा जाता है, मालूम है ना आईयूपीएसी नेमिंग में, तो इसे ऑल लिखते हैं और बाकी इसे ओ एच लिखा जाता है। तो अल्कोहल हो गया। अब अल्काइल ग्रुप में कुछ भी हो सकता है, जैसे कि ये देखिए, अगर ओ एच आपका एक कार्बन से लगा है तो इसे वन डिग्री कहेंगे। अगर आपका ओ एच जो है ऐसे कार्बन से लगा है, है ना, एक ऐसे कार्बन से लगा है जो दो अलग अलग कार्बन जुड़ा हुआ है, जैसे एक इधर एक इधर, तो ये दो कार्बन जुड़ा है, इसीलिए ये वाला दो डिग्री का हो गया। अगर आपका अल्कोहल एक ऐसे कार्बन से लगा हो जो अगेन तीन अलग अलग कार्बन से लगा है, तो फिर हम इसे क्या कहते हैं, थ्री डिग्री अल्कोहल कहते हैं। क्लियर है कहानी, बहुत बढ़िया। अब देखिए इसके अलावा हमें कुछ चीज़ें और पता होनी चाहिए, जैसे कि आपने ये, ये, ये स्थिति बहुत बार देखी होगी, इस तरह की चीज़ें आपने देखी होंगी, ठीक है। क्या समझाना चाह रहा हूँ, जैसे मान लीजिए C H two double bond C H और ये सी एच टू। देखो सबसे पहली बात यह कि यहाँ पर ना ये वाला जो कार्बन है इसे अपन अलाइलिक कहते हैं। क्या बोलते हैं इसे, अलाइलिक कहते हैं, ठीक है। बहुत ध्यान सुनना, ये किस कार्बन को अलाइलिक कहा जा रहा है, ऐसा कार्बन जो दो डबल बॉन्ड बनाने वाले कार्बन का पड़ोसी है, ऐसा कार्बन जो दो डबल बॉन्ड बनाने वाले, जैसे ये दो डबल बॉन्ड बनाने वाले कार्बन है, उनके पड़ोसी वाले कार्बन को अपन अलाइलिक कहते हैं। अब अगर इस अलाइलिक वाले कार्बन से कोई अल्कोहल आकर के जुड़ जाएगा तो आप इसे क्या बोलोगे, पूरा अलाइलिक अल्कोहल बोलोगे। ऐसे ही विनाइलिक में क्या होता है, विनाइलिक में विनाइलिक वो कार्बन होता है जो ड-, दो, दो डबल बॉन्ड में खुद ही शामिल है। जैसे कि ये जो दो है ना, ये, ये दोनों आपस में क्या है, एक दूसरे के विनाइलिक है। जैसे यहाँ देखो जरा, ये सी एच टू, ये सी एच टू, तो क्या ये दो कार्बन डबल बॉन्ड बना रहे हैं। अब अगर इनसे डायरेक्ट ही कोई चीज जुड़ जाएगी, है ना, डायरेक्ट ही कोई चीज जुड़ जाएगी तो फिर वो विनाइलिक कहलाएगी। अब क्योंकि अल्कोहल जुड़ा तो विनाइलिक अल्कोहल हो गया। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, दो डबल बॉन्ड बनाने वाले कार्बन के पड़ोसी कार्बन से अगर वो जुड़ेगा तो अलाइलिक अल्कोहल, दो डबल बॉन्ड बनाने वाले कार्बन से ही अल्कोहल डायरेक्ट जुड़ जाएगा तो विनाइलिक, क्योंकि वो, ये दो डबल बॉन्ड बना रहा होता है इसे विनाइलिक कहते हैं, ठीक, शाबाश। अब ऐसी बेंजीन को देखो, मान लो ये बेंजीन है, फिर आपने सी एच टू लगा लिया और ओ एच लगा लिया, ठीक, ये, ये आपको समझ में आता है। अब देखो आपको मालूम है ना यहाँ पर जो कार्बन है क्या वो डबल बॉन्ड बना रहा है, अपनी बात बेंजीन के अंदर ये जो कार्बन है डबल बॉन्ड बना रहा है, इससे ये कार्बन लगा हुआ है। अब आपको देखो जरा, क्या ये कार्बन, कोई भी कार्बन ले लूं मैं यहाँ पर, कोई भी कार्बन ले लूं, क्या आपस में सारे के सारे डबल बॉन्ड बना रहे हैं, सारे के सारे डबल बॉन्ड बना रहे हैं यहाँ पर। तो डबल बॉन्ड बनाने वाले कार्बन के पड़ोसी कार्बन, डबल बॉन्ड बनाने वाले कार्बन के पड़ोसी कार्बन, यहाँ पर अपन ने उसे एलाइलिक कहा था क्योंकि ये बेंजीन वाला मामला है, इसीलिए यहाँ पे बेंजाइलिक कह देंगे, और अल्कोहल लगा है तो अल्कोहल कह देंगे। ओके है, क्लियर है। ये कुछ क्लासिफिकेशन है जिन्हें हमें समझ लेना होता है। अब देखिए कुछ फॉर्मूले भी होते हैं जिन्हें हमें पढ़ लेना चाहिए, जैसे कि ये देखिए सी एच टू, ये C H two O H single bond C H two O H, ठीक है। इस तरह के स्ट्रक्चर को कहा जाता है इथाइलिन ग्लाइकॉल, बस नाम याद रख लो आप। अब मान लो ऐसे में एक और लग जाए, तीन हो जाए ऐसे में, तो ये देखो जरा यहाँ पर ये तीन, सी एच सी, तीन कार्बन की चेन ऐसे और सब में अल्कोहल लगा हुआ है, इसे ग्लिसरॉल कहते हैं, ठीक है, इसे ग्लिसरॉल कहते हैं। ये आपने बायोमोलिक्यूल्स में भी देखा होगा, ठीक है, तो ये आपको याद रहेगा, ठीक है। तो one degree, one degree alcohol, two degree alcohol, three degree alcohol, फिर अलाइलिक अल्कोहल, है ना, डबल बॉन्ड वाले कार्बन के पड़ोसी वाले कार्बन से कुछ जुड़ जाए तो बेंजीन में भी वही डबल बॉन्ड वाले कार्बन के पड़ोसी में तो बस बेंजीन है तो बेंजाइलिक, और अगर जो डबल बॉन्ड बना रहे हैं उससे डायरेक्ट जुड़ गया तो विनाइलिक। फिर अपन ने देखा C H two C H two, अगर इन दोनों से ओ एच ओ एच लगा हुआ है तो इसे इथाइलिन ग्लाइकॉल कहते हैं, और अगर ऐसे तीन बन गए हैं, तीन बन गए हैं तो इसे ग्लिसरॉल कहते हैं। अब आते हैं अपन मेथड ऑफ प्रिपरेशन में, तो उसको बहुत अच्छे से देखना आपको, क्योंकि आज हम सिर्फ बात करेंगे किस पर, एल्कीन पे, है ना। इसके बाद लगातार है, सारे वीडियो मैं अपलोड कर दूंगा धीरे धीरे, है ना। देखिए धीरे धीरे मतलब जल्दी जल्दी, CRASH COURSE है ना ये हमारा। अब देखना बेटा, सबसे पहले मैंने आपसे कहा अल्कीन, एल्कीन आप सभी जानते हैं डबल बॉन्ड, है ना। तो डबल बॉन्ड वाले जितने कंपाउंड हैं उनसे हम कैसे अल्कोहल बनाया जा सकता है, उसके लिए तीन मेथड है। एल्कीन से अल्कोहल बनाने के लिए कितनी मेथड है, तीन मेथड है। एक तो आपके सामने दिख रही है एसिड कैटलाइज्ड हाइड्रेशन, है ना, मैं यहाँ पे बता देता हूँ आपको कौन सी वो तीन मेथड है। जब आप एल्कीन से क्या बना रहे हो बेटा, अल्कोहल, इसको शॉर्ट में भी लिख लिया करो कहीं कहीं, है ना। तो पहली मेथड है, आपकी एसिड कैटलाइज्ड हाइड्रेशन, ठीक है। दूसरा तरीका होता है बेटा ओ एम डी एम, जिसमें हमें रिएक्शन मैकेनिज्म भी देखना, और ये बहुत मतलब है, कुछ है नहीं, खतरनाक नहीं है, बस ये लगेगा आपको कि बहुत लेंदी है, पर आप समझ जाओगे धीरे धीरे, इसलिए मैंने इसे एक पार्ट कर दिया ना, क्योंकि ये थोड़ा सा हैवी ना हो जाए कहीं आपके लिए। तो आप इसे थोड़ा सा पचा लो पहले, फिर एक ओ एम डी एम होगी, है ना, और एक आपको पढ़नी है एच बी ओ। ये क्या है, कैसे है, अभी हम इनके डिटेल में सब जाएंगे, फुल फॉर्म भी देखेंगे। ओके बेटा, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अपन यहाँ पर एसिड कैटलाइज्ड हाइड्रेशन से। देखिए आपको पता है कि इन सब में रिएजेंट तो आएंगे ही आएंगे, तो इसका रिएजेंट, इसका रिएजेंट, इसका रिएजेंट अलग से लिख करके कहीं पर वैसे भी रख लीजिए, क्योंकि दोनों ही बहुत काम की चीज़ है। देखो अगर आपको ऐसे रिएजेंट देखने को मिल जाए, देखो जरा H plus की प्रेजेंस में वाटर का रिएक्शन, है ना, या फिर बेटा डला हो उसमें dilute H two S O four, या फिर उसमें हो एच थ्री ओ प्लस, ठीक है, इनमें से कोई भी एक रीजन ध्यान रखना, कोई भी एक लिखा होगा आपको याद रखना है एसिड कैटलाइज्ड हाइड्रेशन हो रहा है। क्या याद हो रहा है, एसिड कैटलाइज्ड हाइड्रोजन, ये उसका रिएजेंट हो गया। तो पहले तो हमें रिएजेंट रिमेंबर करने पड़ेंगे। अब देखो होता क्या है, कुछ नहीं करना होता है इसमें। ये अल्कीन दिख रही है आपको, डबल बॉन्ड है ना, डबल बॉन्ड कंपाउंड हम अल्कीन से तो बना रहे हैं बेटा, अल्कीन से ही तो बना रहे हैं। देखो सबसे पहले ये देखो, ये लिखा हुआ है इसके ऊपर H plus H two, देखो मैंने क्या बताया था, एक रीजेंट ये रहा हमारा लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, तो ठीक है इतनी बात, एच प्लस एच टू लिखा हुआ है।
अब देखो तो होगा क्या, जब जैसे H plus H two O को आप रिएक्शन कराओगे, है ना, तो ये जो H plus या ये देखना है ध्यान से, क्या होगा, अगली स्थिति बनेगी कार्बोकैटायन, है ना। अब इस पूरी प्रोसेस को याद करते जाना, धीरे धीरे मैं बताऊंगा। तो एसिड एसिड कैटेलाइज्ड हाइड्रेशन में क्या होता है बेटे, पहले तो रिएजेंट पता है, रिएजेंट जो भी लिखा हुआ है, पहली स्टेप क्या है कि कार्बोकैटायन बनता है। देखो कार्बोकैटायन, अब आप ये हमेशा के लिए याद कर लो कि जब जब कार्बोकैटायन बनता है रीअरेंजमेंट होता है, है ना, अगर पॉसिबल है तो रीअरेंजमेंट होगा। रीअरेंजमेंट क्यों होता है, क्योंकि जैसे मान लो वन डिग्री की चीज़ यहाँ पर आ गई है ना, मतलब मान लो वन डिग्री कार्बन है और उसके ऊपर यहाँ पर प्लस का चार्ज है, तो देखो ये भी कार्बोकैटायन है, लेकिन मान लो मैंने इसी चेन में देखा कि कोई टू डिग्री भी मिल रहा है, तो अब वन डिग्री टू डिग्री में ज़्यादा स्टेबल कौन सा होता है, टू डिग्री वाला होता है। और फिर अगर थ्री डिग्री भी कार्बन उसी में मौजूद है उसी कंपाउंड में, तो थ्री डिग्री ज़्यादा स्टेबल होता है। तो यहाँ पर रीअरेंजमेंट होने लगता है, तो ज़्यादा स्टेबल वाली चीज़ है वही तो हम जाएंगे। तो यहाँ पर रीअरेंजमेंट कैसे होगा कि अगर वन डिग्री कार्बोकैटायन है तो हाइड्राइड एक्सचेंज हो जाता है, तो यहाँ का प्लस इसमें चला जाएगा, तो ये टू डिग्री कन्वर्ट हो जाएगा। और अगर थ्री डिग्री वाला कार्बन भी इसी चेन में कहीं मौजूद है तो फिर ये हाइड्राइड फिर से एक्सचेंज होगा, टू डिग्री की जगह थ्री डिग्री में पहुंच जाएगा, यानी ज़्यादा स्टेबल वाला प्रोडक्ट ही बनता है, ये बताया जा रहा है आपको। क्लियर कहानी, ज़्यादा स्टेबल वाला प्रोडक्ट ही बनता है। इसको मैं रफ कर दूं एक सेकंड, बहुत ज़्यादा कचरा हो जाएगा। चलो बेटा ठीक है, आगे चलें, इतना समझ आएगा। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, एल्कीन में अगर एसिड कैटेलाइज्ड हाइड्रेशन हो रहा है, ये रिएजेंट है, dilute H two S O four H three O plus कुछ भी हो जाए, सबसे पहली चीज बेटा एल्कीन से बनेगा क्या, कार्बोकैटायन, और फिर होगा अरेंजमेंट। आपको समझ में आ गया क्यों होगा अरेंजमेंट के बाद बेटा कुछ भी नहीं है, जहाँ पे आपने प्लस बनाया हो ना, रीअरेंजमेंट हो गया, मैक्सिमम तक पहुंच गया प्लस लेकर के, उसी प्लस की जगह पर अब क्या करोगे आप, ये जो वाटर था ना, यही वाटर रिएक्शन करेगा, आपको मालूम है यहाँ से OH आता है, बस बेटा इसी प्लस की, और OH माइनस में होता है, ये इस प्लस की जगह चला जाएगा, खिंच जाएगा और बेटा ये देखो लग जाएगा और बन जाएगा आपका अल्कोहल। ठीक है, क्या बन जाएगा बेटा, अल्कोहल। अब मेरी बात ध्यान सुनना जो मैं समझा रहा हूं कि क्या क्या पढ़ा अपन ने बेटा यहाँ पर। सबसे पहले तो बनेगा बेटा कार्बोकैटायन, क्या बनेगा बेटा, कार्बोकैटायन। फिर होगा बेटा रीअरेंजमेंट जो भी पॉसिबल है, और फिर बेटा कुछ नहीं करना है, यहाँ पर ऐड कर देना है किसको, अल्कोहल को ऐड कर देना है। ठीक है, ठीक है, कार्बोकैटायन बनता है, रीअरेंजमेंट होता है और अल्कोहल ऐड हो जाता है, बस इतना याद रख लो। अब आपको देखो कुछ क्वेश्चंस मैं करवाता हूँ, जैसे मान लो ये हमारे पास क्वेश्चन है, ठीक है, ये क्वेश्चन है बेटे, आपको यहाँ पे डबल बॉन्ड दिख रहा है, ये रहा, बहुत बढ़िया। अब जरा बहुत नजर अच्छे से डालो कि यहाँ पर इन्होंने रीजेंट लिख दिया ये वाला, ठीक है, एच प्लस एच टू, तो हमें मालूम है कि इससे क्या होता है, एसिड कैटेलाइज्ड हाइड्रेशन है, और अगर एल्कीन के सामने ये रीजेंट लिखा है इसका मतलब एल्कीन से अल्कोहल बनेगा। लेकिन बनता कैसे बेटा, सबसे पहले क्या बनता है, क्या होता है सबसे पहले तो एच प्लस आता है, ये एच प्लस आता है और कार्बोकैटायन बनाता है। अब देखो जरा कार्बोकैटायन, पहले तो ये बॉन्ड ही टूटेगा यहाँ से, तो जब ये बॉन्ड टूटता है तो देखो ये कहाँ पर जाएगा सर, इधर भी प्लस जा सकता है। देखो ये अगर ये बॉन्ड टूटेगा तो इलेक्ट्रॉन इधर इधर जाएंगे, मालूम है ना आपको, तो हो सकता है ये इधर चढ़ जाए, हो सकता है इधर चढ़ जाए। अब आप मेरी बात ध्यान से, इधर चढ़ेगा उधर एनायन होगा, माइनस का चार्ज है ना, इधर से माइनस का तो अगले वाले में क्या जाएगा, प्लस का। अब सर ये भी तो हो सकता था कि इधर चढ़ता तो इधर हो जाता माइनस का, इधर हो जाता प्लस का। अब ध्यान सुनो बेटा, अगर ये वाला तुम प्लस कहते हो, हमें कार्बोकैटायन से मतलब ही कार्बो एनायन नहीं देख रहे अपन, तो अगर मैं क्या करता है ना, ये मैं यहाँ पे बना देता हूँ आपके लिए, ये रहा बेटा, समझ लो ना। मान लो आपने इसको इधर चढ़ा दिया और एक और केस लेते हैं, इसको आपने इधर चढ़ा दिया, तो देखो होगा क्या इस केस में, इस केस में क्या होगा कि इसको यहाँ पर बना देता हूँ ऊपर की तरफ। तो इस केस में मैं देखूँ तो कार्बन के ऊपर इधर माइनस आ रहा है और इस तरफ क्या आ जाएगा बेटा प्लस, तो ये कार्बोकैटायन बन गया, ठीक है। और एक और कार्बन लगा देते हैं अपन इसमें, एक और कार्बन ऐसे लगा देते हैं, दोनों क्वेश्चन अपन समझ जाएंगे। अब देखो हमें कार्बन एनायन नहीं चाहिए, हमें कार्बोकैटायन चाहिए, ठीक है। कार्बोकैटायन अभी आप देखो जरा, अगर इस तरफ शिफ्टिंग हुई तो प्लस इधर आया और प्लस जिस पर आया ये कौन सी डिग्री है बेटा, इधर कार्बन इधर कार्बन, इसका मतलब ये कौन सी डिग्री होगी, टू डिग्री हो गई। अब मान लो आपने इधर चढ़ाया होता तो फिर इधर क्या आ जाता माइनस इस कार्बन पे, तो इस वाले पे क्या आ जाता बेटा प्लस, और ये कार्बन। अब लेकिन जरा देखो यहाँ पे ये कार्बन सिर्फ इसे जुड़ा हुआ है और ये हो गया वन डिग्री कार्बोकैटायन, तो ज़्यादा स्टेबल कौन सा बना, ये वाला बना। तो ऐसी बेटा हमें ऐसी शिफ्टिंग करनी पड़ती कार्बोकैटायन जो है ज़्यादा से ज़्यादा स्टेबल बने, ठीक है। इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ से पूरा, ठीक है ना। तो थोड़ा थोड़ा सा आपको इसको देख करके चलते रहना है, ठीक है। ये रहा, हमारे नोट्स गंदे भी नहीं हुए और इसको अपन थोड़ा सा सही कर देते हैं, ये बॉन्ड भी हट गया ऐसे, ये लगा दिया ओके। तो बस बच्चों कुछ नहीं, ये जो चीज़ है आपकी ना, ये इसको कहाँ उठा के रखोगे बेटा, इस वाले पे रखोगे, ताकि इस पर क्या आ जाए, प्लस का चार्ज आ जाए। वही देखो यहाँ पर ही आया, ये देखो, ठीक है। अब मेरी बात सुनो बेटा, क्या मैंने कहा था, ये अभी जो कार्बन बना है, इधर भी कार्बन इधर भी कार्बन, ये टू डिग्री है, लेकिन जरा ध्यान से देखना इसके पड़ोस में एक कार्बन मौजूद है। अगर मैं इस कार्बन की डिग्री देखूं तो इधर कार्बन, इधर का, इस कार्बन की इधर भी है, इधर भी है, इधर भी है, तो ये तो थ्री डिग्री है। अब आपको मालूम है ना, जैसे कार्बोकैटायन बना तो रीअरेंजमेंट क्यों होता है, क्योंकि जो ज़्यादा यहाँ पर डिग्री जितनी ज़्यादा बढ़ती जाएगी कार्बन की उतना वो स्टेबल हो जाएगा, इसीलिए रीअरेंजमेंट होता है। तो याद रखना पहले कार्बोकैटायन बनेगा फिर रीअरेंजमेंट होगा, तो बेटा क्या होगा, हाइड्राइड एक्सचेंज हो जाएगा ना, एच प्लस इधर चला जाएगा। तो देखो जरा ये आ गया यहाँ पर, ये देखो, तो यहाँ का हाइड्रोजन इधर आ गया, इधर का H, ये प्लस जो है उठ करके उधर चला गया। क्लियर है कहानी, बहुत बढ़िया। अभी कार्बोकैटायन बन गया बेटा। अब क्या होता है, अब सीधे वाटर आता है यहाँ पे, एच टू, एच टू में से क्या आता है बेटा, ओ एच आता है, ओ एच माइनस में होता है, ये आकर के यहाँ पे लग जाएगा। देखो अल्कोहल तैयार हो गया, बन गया नहीं बना अल्कोहल, आया नहीं आया समझ में, बहुत बढ़िया ना। देखो ऐसी पूरी प्रोसेस रख देनी है आपको। अब अगला देखो एक और क्वेश्चन देखो, जैसे मान लो ये रहा, यहाँ पर कार्बन है, यहाँ पर कार्बन है, ये दोनों डबल बॉन्ड बना रहे हैं। अब आप मुझे बताओ बेटे कहाँ पर आप इसे छोड़ोगे। और देखो ये जो है ये ये मिथाइल ग्रुप लगा, मतलब यहाँ पे भी कार्बन है, इधर भी कार्बन है, इधर भी कार्बन है, ये कार्बन ही कार्बन है हर जगह, लेकिन डबल बॉन्ड तो सिर्फ इन्हीं दोनों के बीच में है। अब आप मेरे को एक बात बताओ, अगर आपने इसे इधर, ये जो डबल बॉन्ड है बेटा, अगर इसे इधर चढ़ा दोगे, है ना, अगर तुमने इसे इधर चढ़ा दिया तो इसके ऊपर माइनस आ जाएगा, हमें ये माइनस हो गया, कार्ब एनायन हो गया, और ये बन जाएगा कार्बोकैटायन, इसके ऊपर तब प्लस आ जाएगा। और बेटा तब देखो जरा इसकी डिग्री कितनी हो जाएगी, एक कार्बन इधर है, एक कार्बन इधर है, इसकी दो डिग्री हो जाएगी। लेकिन अगर मैं ऐसा कर दूं कि ये वाला जो बॉन्ड है, है ना, इसको हटा लेते हैं थोड़ा सा, ये रहा। अब मान लो बेटा इस वाले को मैं इसके ऊपर चढ़ा दूं तो इसके ऊपर माइनस और इसके ऊपर क्या आ जाएगा बेटा, प्लस आ जाएगा। अब जरा इस कार्बन को देखो, इधर भी कार्बन, इधर भी एक कार्बन, इधर भी एक कार्बन, मतलब इस कार्बन के पास इधर भी एक कार्बन, इधर भी कार्बन, इधर भी कार्बन, ये तो थ्री डिग्री वाला हो गया, समझ गए। तो हमें किस तरफ चढ़ाना है ये आपको समझ में आ गया, तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो गया। अब अगर बेटा एक बार ये कार्बोकैटायन यहाँ पर बन चुका है तो अब रीअरेंजमेंट तो पॉसिबल नहीं, क्योंकि बाकी जगह तो टू ही टू डिग्री, बस यहीं पे थ्री डिग्री है। बस बेटा यहीं पर लाके क्या लगा दोगे आप धीरे से ओ एच, ये बन गया आपका अल्कोहल। क्लियर होगी कहानी, बहुत बढ़िया। एक और क्वेश्चन देखो बेटा, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी वजह जानते हो क्या, ये थ्री मेंबर्ड कार्बन जो आप देख रहे हो, ये बेटा याद रखना है, एक होते हैं फोर मेंबर्ड कार्बन, एक होते हैं फाइव मेंबर्ड कार्बन, बहुत सारे होते हैं हमारे पास, है ना, लेकिन सबसे स्टेबल वाला होता है थ्री मेंबर्ड कार्बन। और अगर ये पहले से स्टेबल है तो इसमें कोई छेड़छाड़ हमें करनी नहीं होती है। क्लियर है कहानी? मतलब इसमें कोई शिफ्टिंग नहीं होगी, बहुत ध्यान सुनिए, अपने आप में स्टेबल होता है। तो जैसे देखो ये कार्बन ये कार्बन, अब किधर शिफ्ट करोगे? आपको ये कार्बन इधर शिफ्ट कर देना चाहिए ताकि इस पर क्या आ जाए बेटा प्लस, तो फिर इधर भी एक कार्बन है, इधर भी एक कार्बन, तो ये टू डिग्री है। क्या अब यहाँ पे और रीअरेंजमेंट होगा? नहीं होगा, क्योंकि थ्री मेंबर जो कार्बन होते हैं बेटा इनमें डांसिंग रेजोनेंस हो रहा होता है। क्या होता है, कैसे होता है, ये हम बहुत पहले मतलब कहीं और बाद में समझ लेंगे। अभी के लिए आपको बस कुछ पॉइंट याद रख लेने हैं कि थ्री मेंबर कार्बन में डांसिंग रेजोनेंस होता है, जिसके कारण ये फोर मेंबर कार्बन और फाइव मेंबर कार्बन या सिक्स मेंबर कार्बन सबसे बहुत ज़्यादा स्टेबल होता है। और जो चीज़ पहले से स्टेबल है तो वहाँ पे शिफ्टिंग नहीं होगी। सर क्यों नहीं शिफ्टिंग होगी? क्योंकि बेटा ये जो शिफ्टिंग होती है हाइड्राइड की या कार्बोकैटायन में जो रीअरेंजमेंट होता है वो इसलिए होता है ना, ज़्यादा स्टेबल बनने के लिए रीअरेंजमेंट करते हैं। जैसे वन डिग्री है, वन डिग्री से टू डिग्री पे क्योंकि ज़्यादा स्टेबल है, टू डिग्री से थ्री डिग्री पे क्योंकि ज़्यादा स्टेबल है। तो यहाँ पर क्या है कि ये थ्री मेंबर बहुत स्टेबल है, इसलिए यहाँ पर और अरेंजमेंट होने वाला नहीं, क्योंकि हो सकता है ना आपके दिमाग में आए सर ये तो टू डिग्री है यहाँ पर, ये कार्बन इस कार्बन पे ले आओ ना, क्योंकि इधर भी कार्बन है, इधर भी कार्बन है, इधर भी कार्बन है, तो थ्री डिग्री कार्बन है, तो इसमें क्यों नहीं लेके आ रहे हैं बेटा, समझ गया ना? क्योंकि ये जो यहाँ पर थ्री मेंबर रिंग है ये एक्सचेंज करेगी नहीं, क्योंकि अपने आप में ये बहुत स्टेबल है, और जब ये अपने अपने स्टेबल है तो ये कोई एक्सचेंज या कोई रीअरेंजमेंट शो नहीं करेगा। तो बस बेटा यहीं पे ये प्लस रह जाएगा, और जहां पर आपको मालूम है प्लस है तो एच टू का जब अटैक होगा उसमें से ओ एच माइनस आएगा, वो इसकी जगह पर आकर चिपक जाएगा और देखो अल्कोहल बन गया। मैंने रीजन यहाँ पर लिख दिया है तो उसको उठा करके आप लिख सकते हो, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ से मैं जरा थोड़ा सा हटा दूं, वैसे मैंने हटाना नहीं चाहिए क्योंकि ये तो आपके ही काम की चीज़ है यहाँ पे। चलिए भाई आगे है ना, तो बेटा ये था हमारा क्या एसिड हाइड्रेशन वाला मामला था, ठीक है। एसिड कैटालाइज्ड हाइड्रेशन याद रख लो, H plus H two O dilute H two S O four H three O plus, पहले कार्बोकैटायन बनाओ, रीअरेंजमेंट बनाओ, रीअरेंजमेंट के बाद सीधे ओ एच जोड़ दो उसमें, इतना काम होता। तो एल्कीन से आपने पहला मेथड सीख लिया। अब आती है बेटा ओ एम डी एम, तो बहुत ध्यान सुनना, ओ एम डी एम का मतलब होता है, ओ का मतलब ऑक्सी, एम का मतलब मर्क्यूरेशन, तो बनी बात है मरकरी का नाम आएगा, तो ये ऑक्सी मर्क्यूरेशन था। फिर बेटा ये हो जाएगा डी मर्क्यूरेशन, तो देखो पहला ऑक्सी मर्क्यूरेशन और डी मर्क्यूरेशन, क्लियर है कहानी। अच्छा ये पूरी स्टेप होगी भी ऐसे बेटा, ये दो स्टेप है। देखो पहली स्टेप में आप देखोगे, पहली स्टेप में आपके पास ऑक्सी मर्क्यूरेशन ही होगा और सेकंड स्टेप में आप देखोगे कि आपके पास डी मर्क्यूरेशन ही होगा। अब क्या सर इनके लिए रिएजेंट अलग अलग रहेंगे? बिल्कुल बेटा, जो आपकी ऑक्सी मर्क्यूरेशन है पहली स्टेप जो है, इसमें बेटा जो रिएजेंट इस्तेमाल होगा उसका नाम है बेटा एच जी, और ये ओ ए सी का मतलब समझ बेटा, ए सी का मतलब है यहाँ पर एसीटेट, है ना, क्या है बेटा एसीटेट। ओ ए सी का मतलब मैं आपको बता देता हूँ, देखो ये ओ है ना, सी डबल बॉन्ड और ये सी एच थ्री, समझ गए? तो ये बेटा ओ हो गया और ये एसीटेट हो गया। तो देखो इसे लिखते हैं ओ एसीटेट या फिर इसे कह दो ओ ए सी। क्लियर है कहानी? तो याद रखना बेटा ये ओ और ये एसीटेट, ये ओ और ये एसीटेट, और एसीटेट को अपन शॉर्ट में क्या लिख सकते हैं ए सी, तो O A C, O A C. Clear होगी कहानी ना, ये याद रखना, थोड़ी देर में और बाकी आपको समझ में आ जाएगा कहां पर कैसे स्ट्रक्चर है। तो चलो ठीक है, ये मैंने आपको समझा दिया हल्का सा।
तो देखो बेटे तो पहली स्टेप में क्या है? मर्क्यूरी और डाई ओ एसिटेट है यहाँ पे दिख रहा है आपको, डाई मतलब दो बार लगा होगा। तो यहाँ देखो जरा आपको दिख जाएगा स्ट्रक्चर में दिखाऊँगा थोड़ी देर बाद। देखो ये एच जी दिख रहा है एच जी एक ही बार था, ये रहा एच जी एक ही बार। यहाँ पर देखो ओ ए सी दो बार है बेटा, ओ और ये एसिटेट कहलाता है, ओ और ये एसिटेट कहलाता है, तो ओ ए सी ओ ए सी कितनी बार है? दो बार है। देखो और दोनों किससे लगे? एच जी से, तो एच जी से ओ ए सी दो बार लगा हुआ है। क्लियर है कहानी बेटा, है ना? और इसके साथ क्या है बेटा, मिला हुआ पानी भी है। ये हो गया फ़र्स्ट स्टेप में आपका रीजेंट। और फ़र्स्ट स्टेप का नाम क्या बेटा? ऑक्सीमर्क्यूरेशन नाम है। क्या नाम है इसका? ऑक्सीमर्क्यूरेशन नाम है, ठीक है, याद रखना। ऑक्सीमर्क्यूरेशन पहले करेंगे फिर डीमर्क्यूरेशन करेंगे। है बहुत सिंपल, डायरेक्ट रिजल्ट देखोगे तो बहुत सिंपल है। डायरेक्ट रिजल्ट मैं आपको बता देता हूँ, देखो ध्यान से क्या होता है बेटा। डायरेक्ट कुछ नहीं है, देखो यहाँ पे एल्कीन है, एल्कीन से ही तो बना रहे हैं अपन, एल्कीन है, डबल बॉन्ड दिख रहा है ना, एल्कीन है। होना कुछ नहीं है। आपने सुना होगा मार्कोनिकॉव रूल, क्या सुना होगा बेटा? मार्कोनिकॉव रूल सुना है, पहले मैं आपको समझाता हूँ फिर इसका रिएक्शन मैकेनिज्म समझाऊंगा। कुछ नहीं बेटा, ओएमडीएम में मार्कोनिकॉव ही लगता है। मार्कोनिकॉव क्या कहता है बेटा, जो डबल बॉन्ड वाले कार्बन आपको दिख रहा है, एक ये वाला एक ये वाला, इसमें आपको ज्यादा हाइड्रोजन किधर दिख रहा है? हाइड्रोजन ज्यादा इसके पास है और हाइड्रोजन जो है कम इसके पास, इस वाले कार्बन के पास कम हाइड्रोजन है, इस वाले कार्बन के पास ज्यादा हाइड्रोजन है। तो इनका सिंपल सा ये कहना होता है मार्कोनिकॉव का कि जो निगेटिव चीजें हैं वो कम हाइड्रोजन वाले कार्बन पर लग जाएंगी, मतलब इस वाले पे लग जाएंगी, और जो बाकी निगेटिव वाली चीजें इसमें लग जाएंगी और पॉजिटिव वाली चीजें ज्यादा हाइड्रोजन वाले पे लग जाएंगी। क्लियर है कहानी? बहुत बढ़िया, इसको याद रखना बस, है ना। फिर से रिपीट करो, मार्कोनिकॉव ने एंटी मार्कोनिकॉव का बेटा जस्ट इसका उल्टा क्या बोलता है वो, निगेटिव वाली चीजें वहां जाएंगी जहां पर ज्यादा हाइड्रोजन है। वो कार्बन, ऐसा कार्बन जो डबल बॉन्ड में लिप्त है लेकिन उसके पास हाइड्रोजन ज्यादा है तो नेगेटिव उसमें जाएगा। ये किसमें कौन कहता है? एंटी मार्कोनिकॉव। मैं रिपीट करता हूँ, बहुत बहुत प्यार से सुनो, क्योंकि बेटा देखो अभी हमारा जो एचबीओ अगली मेथड है ना उसमें एंटी मार्कोनिकॉव चलता है, तो ये सिंपल है, मैं तो यही आपको समझा दे रहा हूँ, मैकेनिज्म बस सुनना बच जाएगा आपको, ठीक है, ध्यान सुनना। ओएमडीएम में बेटा क्या चलता है? मार्कोनिकॉव चलता है। और एचबीओ जो अगली मेथड है बेटा उसमें क्या चलता है? हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन, उसका नाम है पूरा hydroboration oxidation, HBO hydroboration oxidation, ये ओएमडीएम है, ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन। देखो बेटा ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन इन ओएमडीएम मार्कोनिकॉव पे काम करती है, एचबीओ एंटी मार्कोनिकॉव पे काम करती है। मार्कोनिकॉव और एंटी मार्कोनिकॉव दोनों कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड से डील करते हैं। अब फर्क इतना होता है, मार्कोनिकॉव कहता है कि जो निगेटिव चीजें हैं वो उस कार्बन से लगेंगी, मतलब डबल बॉन्ड बनाने वाले उस कार्बन से लगेंगी जिसके पास हाइड्रोजन की संख्या कम है। एंटी मार्कोनिकॉव कहता है इसका ठीक उल्टा, यानी निगेटिव चीजें उस पर लगेंगी, है ना, उस कार्बन पे लगेंगी जिसमें हाइड्रोजन ज्यादा है। बस इतना याद रख लो मेरे बच्चों, और कुछ भी नहीं करना। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, मार्कोनिकॉव में निगेटिव चीजें लगती हैं उस कार्बन में जिसमें हाइड्रोजन की संख्या कम हो, एंटी मार्कोनिकॉव में निगेटिव चीजें लगती है उस कार्बन में जिसमें हाइड्रोजन की संख्या ज्यादा हो। क्लियर है कहानी? और एक और बात याद रख लो बेटा, दोनों ही, अच्छा यहाँ पर ओएमडीएम में ये तो आप समझ में आ गया ओएमडीएम और एचबीओ में फर्क क्या है, है ना, कि एक मार्कोनिकॉव एक एंटी मार्कोनिकॉव। बेटा दोनों में ही ना वाटर ऐड हो रहा है, दोनों में ऐड क्या होता है बेटा? वाटर। चाहे ओएमडीएम हो चाहे OMDM हो, चाहे HBO हो, ये दोनों एल्कीन ही बनाते हैं, दोनों एल्कीन से ही अल्कोहल बनाते हैं। बेटा दोनों में ही अपन जो ऐड कर रहे हैं ना वाटर ही है। वाटर का मतलब समझते हो बेटा, एक तरफ OH ऐड हो रहा होगा और एक तरफ H add हो रहा होगा। अब देखो बेटा एक और फर्क क्या होता है, OMDM में सर ठीक है एच तो दोनों में ही ऐड हो रहा है, दोनों में ही वाटर ऐड हो रहा है, ठीक है, अच्छी बात समझ गए, एक मार्कोनिकॉफ एक एंटी मार्कोनिकॉफ। तो बेटा फर्क यहाँ पे पड़ जाता है, ये जो आपका OMDM वाला है ना, इसमें H और OH उल्टी तरफ ऐड होते हैं। ये देखो जरा ध्यान से, ये देखो, ये यहाँ पर आपको दिख जाएगा, देखो जरा, ये आपको यही दिख रहा है, ये ये वही चेन है आपकी, यही वाली, यही वाली चेन है। ये देखो OH ऊपर से लगा है और H आपका नीचे से लगा है। क्लियर है कहानी? यानी बेटा OMDM में क्या एंटी एडिशन, इसे क्या बोलते हैं बेटा, एंटी एडिशन। तो यही जब आप HBO करोगे ना, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन, उसमें बेटा सिन एडिशन होगा, यानी ये जो आपका H और OH है ये दोनों एक ही तरफ से लगेंगे, या तो ऊपर ऊपर से लग जाएंगे या तो नीचे नीचे से लग जाएंगे। क्लियर है? एक ही तरफ से होता है। मेरी बात समझ में आ गई बच्चों, मैंने क्या बोला आपसे? अच्छा, और बेटा याद रखना दोनों में ही कार्बोकैटायन नहीं बनते हैं। अब अगर दोनों में कार्बोकैटायन नहीं है तो रीअरेंजमेंट का कोई झंझट ही नहीं रहा अपने को। बात समझ में आ गई? फिर से रिपीट कर देते हैं, मैंने क्या क्या बोला आपसे। OMDM, HBO, OMDM में बेटा क्या होता है, OMDM में क्या होता है बेटे, OMDM में मार्कोनिकॉव है, तो वहीं HBO में एंटी मार्कोनिकॉव है। कार्बोकैटायन दोनों में नहीं बनते, दोनों में ऐड क्या होता है, दोनों में पानी ऐड होता है। फर्क क्या होता है, जो मार्कोनिकॉव यानी OMDM वाला है, जैसे मार्कोनिकॉव लगता है, उसमें वाटर का एडिशन कैसा है बेटा, एंटी एडिशन है। और वहीं HBO में बेटा वाटर का एडिशन यानी HOH का H और OH का एडिशन कैसा है, सिन एडिशन है, एक तरफ हो जाता है। कार्बोकैटायन दोनों में नहीं बनते। क्या मेरी बात समझ में आ गई बच्चों? बहुत बढ़िया ना। अब सिर्फ तुमको सवाल देखना बचा है और कुछ नहीं, और थोड़ा सा मैकेनिज्म देखना, आराम सुनना, घबराना नहीं, हड़बड़ाना नहीं, ठीक है ना। पहले तो ये शॉर्ट नोट्स आप कहीं तैयार कर लेना, मैंने बहुत बार इसीलिए जानबूझ करके रिपीट किया ताकि आपको इसी समझ में आ जाए, ठीक है। मैं थोड़ा सा यहाँ से कचरा हटा दूं और फिर अपन इस पर बात करेंगे। देखो बेटा, ठीक है ना, ये सब यहाँ से हटा दिया जाए। चलो बच्चों आ जाते हैं वापस अपनी चीज़ों पर। देखो तो देखो बेटा, अभी मार्कोनिकॉव है, यहाँ पर हाइड्रोजन कम है, इस वाले कार्बन पे हाइड्रोजन कम है, इस वाले पे हाइड्रोजन ज्यादा है। मार्कोनिकॉव क्या कहता है, कम हाइड्रोजन पर निगेटिव, निगेटिव क्या होता है बेटा, एच और OH में से OH निगेटिव होता है, तो देखो निगेटिव आकर के लग गया इस पे। तो बेटा फिर इस वाले पे क्या लगा हुआ, इस पे आकर के नीचे एच लग गया, एंटी एडिशन, बात खत्म, ये लग गया बेटा, बस बन गया। अब देखो ये क्या बना, R C H C H three, R C H C H के ऊपर ओ एच है और ये सी एच थ्री हो गया, नीचे दिख रहा है आपको, क्या नहीं दिख रहा आपको, अल्कोहल बन गया। देखो ये अल्काइन, ये था अल्कीन और ये क्या बन गया बेटा, अल्कोहल बन गया, ठीक है। अब आ जाते हैं बेटा रिएक्शन मैकेनिज्म। देखो मैंने आपसे कहा था सबसे पहले क्या होता है बेटा, ऑक्सीमर्क्यूरेशन होता है। ऑक्सीमर्क्यूरेशन जब होगा तो बेटा उसमें रिएजेंट कौन सा वाला इस्तेमाल होता है, ये H G O A C two और वाटर, इतने ही है बच्चों, बहुत अच्छे सुनना। अब देखो ये भी हम पढ़ लेंगे थोड़ी देर में कि सर OH और H add तो हो रहे हैं, लेकिन कौन से स्टेप में OH ऐड होता है, कौन से स्टेप में आपके हाइड्रोजन ऐड होता है, ये दो अलग अलग हुए हैं ना, तो बेटा दो स्टेप है, तो ध्यान सुनना, ये जो आपकी पहली स्टेप है ना बेटा, ये जो पहली स्टेप है इसी में से बेटा ओ एच ऐड होता है अपने इसमें, यानी ओ एच पहले ऐड हो जाता है। और बेटा जब दूसरी स्टेप आती है ना सेकंड स्टेप, तो यहाँ देखो N A B H R reagent के प्रेजेंस में बेटा यहाँ से ऐड होता है हाइड्रोजन, तो ये हाइड्रोजन ऐड हुआ है सेकंड स्टेप में और फर्स्ट स्टेप में ऐड हुआ है बेटा ओ एच। क्लियर है कहानी, ये बात याद रखना। सर ओ एच कहाँ से आता है, इतना सारा रीजेंट लिखा ऊपर H, H G O A C या एच टू ओ, तो बेटा एच टू ओ से आता है। सर एच कहाँ से आएगा, N A B H four से ही आएगा। क्लियर ना, ये भी है बेटा सोर्स पूछ लेते हैं कि ओ एच कहाँ से आता है, तो आपको याद रखना पहले रिएजेंट से आता है एच टू ओ से, पहले रिएजेंट में एच टू ओ से आता है। एच कहाँ से आता है बोलना, दूसरे रिएजेंट के, दूसरे रिएजेंट से N A B H four से आता है। मैं बहुत डिटेल में बात कर चुका हूँ आपसे। अब ध्यान सुनो बेटा, क्या यही रिएजेंट है, तो रिएक्शन मैकेनिज्म मतलब रिएजेंट से कुछ ना कुछ तो रिएक्शन शुरू होगी। बेटा पहले तो अपन H G O A C two का अपन ने ये डायग्राम बनाया, देखो जरा ध्यान से, एच जी ओ ये एसिटेट है ना, ओ एसिटेट ओ एसिटेट ये बन गया बेटा। अब हो कुछ नहीं बेटा, ये देखो यहाँ से इसे बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, जैसे ही यहाँ से बॉन्ड ब्रेक होगा बेटा तो देखो जरा ध्यान से, ये चीज जो आपको दिखेगी वो ये दिख गई, ये रहा, बस माइनस लग गया उसके ऊपर। और बेटा ये जो बचा हुआ हिस्सा था पूरा वो देखो ये यहाँ बन गया, ये देखो यहाँ बन गया। क्लियर कहानी, यही है ना एच जी, इसके ये ऑक्सीजन बेटा ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है तो ये एच जी के इलेक्ट्रॉन लेकर के चला जाएगा, इसीलिए माइनस लग गया इसके ऊपर, ठीक है। लेकिन एच जी बेचारा कम इलेक्ट्रोनिगेटिव है तो उसके ऊपर आ गया प्लस, क्योंकि उसके इलेक्ट्रॉन वो लेकर के चला गया। और बाकी जो बचा देखो H G O, H G O C O C H three. अब ध्यान सुनो बेटा, क्या अपन इसी इसको लिख सकते हैं ना, ये ओ एसिटेट लिख सकते हैं, ओ ए सी भी शॉर्ट में, तो इसी चीज को O H G O A C लिख दिया, ठीक है। तो पहले तो बेटा क्या होता है, पहले तो अपने में ही ये जो रिएजेंट है अपने में ही रिएक्शन करते हैं और एक बॉन्ड तोड़ लेते हैं और ऐसे प्लस और माइनस में बढ़ जाते हैं, पहला काम ये। अब बेटा ये जो H G O A C है यही जाएगा बेटा अब अल्काई, ये जो एल्कीन है इससे रिएक्शन करने। तो देखो जरा अगली स्टेप में आप देखोगे ये रहा वही एल्कीन, ये आ गया, ये थी पेस, है ना। अभी अपन ऑक्सीमर्क्यूरेशन में ही है, ऑक्सीमर्क्यूरेशन खत्म नहीं हुआ है, जब खत्म होगा तो बताऊंगा। ऑक्सीमर्क्यूरेशन के अंदर कई सारे स्टेप है, तो पहले तो उसका रिएजेंट टूटता है प्लस माइनस में, फिर ये एच जी ओ एसिटेट बनता है, ये एच जी ओ एसिटेट फिर अपने इसी रिएक्टेंट से एल्कीन से जाकर के रिएक्ट करेगा। अब देखो बेटा क्या होगा, एक रिंग स्ट्रक्चर बना लेगा। यहाँ देखो जरा, कुछ नहीं, ये C H O C H देख रहे हो ना, यहाँ देखो जरा, ये वही चीज है जो आपने यहाँ पर बनाई थी अभी थोड़ी देर पहले, ठीक है। ये इस पे जाकर के ऐड हुई, लेकिन कैसे ऐड हुई देखना ध्यान से जरा, एच जी इसके नीचे लिखा है बेटा, ये रही है यहाँ पे लिखा हुआ, क्लियर है। अभी देखो ये दोनों कार्बन से ऐसे ऐसे हल्के हल्के है ना बॉन्ड बना रहा है, तो रिंग फॉर्मेशन हो रही है, ठीक है ना, दोनों कार्बन से बॉन्ड बना रहा है। अब ये एच जी यहाँ लग गया बेटा, तो एच जी से तो ओ ए सी लगा, तो देखो वो नीचे लिखा हुआ है, ठीक है, तो H G O A C नीचे लग गया है ना, और ये दोनों से बना रहा है बॉन्ड, तो इसलिए। अच्छा यहाँ पर सर ये जो डबल बॉन्ड था ये टूट रहा होगा, क्या हो रहा होगा बेटा, ये टूट रहा होगा तो देखो ये बॉन्ड ब्रेक हो रहा है और ये बेटा ये बन रहा है, ठीक है, ये बन रहा है ना, तो रिंग फॉर्म्ड हो जाती है। क्लियर कहानी। अब देखो बेटा अब क्या होगा, अभी आपने देखा ना, अभी सिर्फ किसकी बारी हुई है, H G O A C two की हुई, लेकिन इसमें और कौन है बेटा साथ में, वाटर भी तो है। तो अभी H G O A C two को जितना कुछ करना था तो पहले क्या करता है बेटा, अपने ही बॉन्ड तोड़ लेता है, प्लस माइनस से बढ़ जाता है, फिर एल्कीन के पास चला जाता है, रिंग फॉर्मेशन कर लेता है।
अब उसका बेटा फ़र्स्ट रीजेंट में H2O भी था, अब बेटा कुछ नहीं H2O आ जाएगा, ये देखो जरा। अभी रीजेंट रीजेंट का ही हो रहा है सिर्फ़, है ना? ये देखो रीजेंट कैसे चल रहा है, दिख रहा है? रीजेंट ने एल्कीन पर अटैक किया, ये रिंग फॉर्मेशन किया, अब H2O आ गया बेटा H2O के पास लोन पेयर होते हैं तो वो इस वाले कार्बन पर, बीच वाले कार्बन पर अटैक कर देता है। जैसे ही बेटा ये अटैक करेगा, पूरा H2O उठ करके यहाँ पर ऐड हो जाता है, देखो जरा ध्यान से, ये देखो। ऐसा ये अब ये लोन पेयर वाले ना बेटा तो इन ये कार्बन जो है अपने कुछ लोन पेयर इनके पास एक्सचेंज होता है और उनके ऊपर यहाँ पर देखो जरा प्लस आ जाता है। तो देखो H2 कैसे लिखा है, ये O और ये H और ये 2 ये दोनों ये रहे। अब बेटा क्या होगा, ये जो O इस कार्बन के ऊपर चढ़ा, इस कार्बन के ऊपर ये रहा, ये कार्बन चढ़ा हुआ, ये देखो, ये क्या करेगा बेटा, यहाँ से ये जो दो हाइड्रोजन है ना, इनमें से एक हाइड्रोजन का बॉन्ड यहाँ पे खींच लेगा ना, इलेक्ट्रॉन खींच लेगा, उसके रख लेगा अपने पास, है ना, इलेक्ट्रॉन अपने पास रख लेगा, क्योंकि प्लस में है ना, इलेक्ट्रॉन ले लेगा तो एक हाइड्रोजन यहाँ से हट जाएगा, सिर्फ़ OH बचेगा, ये देखो जरा, सिर्फ़ OH बचेगा। क्या बेटा पहली स्टेप में मैंने कहा था ना, पहली रिएजेंट से ही OH ऐड हो जाता है, देखो OH ऐड हो गया। अब जैसे ही ऐसा हुआ, रिंग विंग ये सब टूट गया बेटा, है ना, बहुत ध्यान सुनना, ये ये अभी खत्म, ये इस पे लग गया बेटा, OH लग गया। अब क्या बचा नीचे की सिर्फ़ ये H G O A C, क्या बचा सिर्फ़ नीचे H G O A C, वो देखो वो पहले से चला आ रहा था, वो पहले से चला आ रहा था, ये देखो सी एच टू से लग गया, यहाँ से ये टूट गया, ये पहले रिंग बना रहा था, जैसे ही एच टू ने इस पर अटैक किया बेटा, ये वाली बॉन्ड टूट गई, अब सिर्फ़ इसके साथ ये बन गया, ये देखो इसके साथ ये बन गया, ये देखो यहाँ पे लग गया, ये H G O A C, ठीक है। अब एक बात ध्यान सुनो बेटा, क्या ओ एच ऊपर लगा हुआ है और जो मरकरी वाला एसिटेट है क्या वो नीचे लगा हुआ है, ये दोनों देख रहे हो अपोजिट है, यानी एंटी एडिशन है। और बेटा यहीं पर आकर के ऑक्सीमर्क्यूरेशन जो है ना खत्म हो जाती है, ठीक है। यहीं पर आके क्या होता है बेटा, ऑक्सीमर्क्यूरेशन खत्म हो जाती है। फिर से रिपीट कर लेते हैं बेटा, पहले H G O A C whole twice अपन ने स्ट्रक्चर बनाया, बॉन्ड तोड़ा, माइनस प्लस हुआ, H G O A C जो ये प्लस वाला था ये बेटा एल्किन के पास जाएगा, रिंग फॉर्मेशन करेगा, है ना। फिर इसी में जो इसका दूसरा है मतलब वाटर आता है बेटा, वाटर इस कार्बन पर अटैक करता है, तो ये जो हल्का हल्का बॉन्ड बना रहा था एच जी के साथ, ये वाला बीच वाला कार्बन वो टूट जाता है, सिर्फ ये कोने वाला कार्बन ही इससे जुड़ पाता है, तो ये हमें दिख रहा है। और सर जहाँ पर ये तो एच टू जुड़ता है, फिर एच टू जुड़ने के बाद यहाँ से हाइड्रोजन का एक ये जो हाइड्रोजन के ऑक्सीजन के बीच में कोई भी एक चाहिए उधर, चाहे इधर वाला चाहे इधर वाला, कोई भी एक जो बॉन्ड टूट करके यहाँ पर आ जाएगा, टूट के क्या इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आ जाएँगे उसके, तो बस बेटा यहाँ पर सिर्फ OH बचेगा। तो यहाँ से हमें दिखता है कि H G O A C नीचे है, OH ऊपर है, तो एंटी एडिशन हो गया, ये हो गया ऑक्सीमर्क्यूरेशन खत्म। अब बेटा आता है क्या डीमर्क्यूरेशन, है ना, मतलब सेकंड स्टेप याद स्टार्ट हो रही है। उसमें बेटा रीजेंट कौन है, N A H, N A B H four. अब इस रीजेंट में भी कुछ ना कुछ तो होगा बेटा, जैसे याद है ना एच जी पहला reagent H G O S C टूटा था प्लस माइनस में, तो बेटा मैं N A B H four भी बेटा टूटेगा प्लस माइनस में। तो देखो जरा अब ये टूटने चला गया, ये टूटा N A plus, N A plus और बी एच फोर माइनस में, बी एच फोर माइनस। फिर बेटा बी एच फोर माइनस फिर टूटेगा किसमें, बी एच थ्री और एच माइनस अलग हो जाएगा। और बेटा इसमें से यही वो एच है, यही वो एच है जो मैं आपको कह रहा था। ओ एच तो आता है ऊपर वाले से, सेकंड फर्स्ट रीजेंट से, फर्स्ट रीजेंट में भी एच टू ओ से, और एच आता कहाँ बेटा N A H, N A B H four से। तो ये देखो ऐसे आया, तो याद रखना ये प्लस माइनस में टूटेंगे, फिर बी एच माइनस फोर ये बी एच थ्री और प्लस एच माइनस में टूटेगा। अब बेटे याद रखना आपका ये प्रोडक्ट बन चुका था, ये दिख रहा है आपको, ये इतना खतरनाक सा प्रोडक्ट बना हुआ था, इसी प्रोडक्ट पे तो अब ये अटैक करेगा ना आपका कौन, एच माइनस, इसी पे तो अटैक करेगा। तो ये देख बेटा ये आया, ये देखो ये वही का वही लिखा है, ये देखो R C H O H C H two और नीचे ये लगा था एच जी ओ ए सी, दिख रहा है, और ये देखो ये आ गया एच माइनस, ये दिख रहा है बेटा, है ना। अब ये कुछ नहीं बेटा, ये इस पर जाकर के ये पहले वाला कार्बन ये दिख रहा है आपको जो मरकरी से डायरेक्ट लगा हुआ है, इस पर जाकर के अटैक करेगा। जैसे ही इस पर अटैक करेगा बेटा तो ये बॉन्ड टूट जाएगा मरकरी के पास, और मरकरी के पास जैसे ही ये बॉन्ड टूट करके जाएगा तो फिर ये जो मरकरी बॉन्ड लगा के रखा ओ ए सी से ये भी टूट जाएगा। तो बेटा तुम देखोगे एच जी भी अलग हो गया, ये देखो ये सब टूट गए ना, ये सब टूट गए, ओ ए सी भी अलग हो गया, और जब ये सब यहाँ से टूट गया बेटा, सब टूट गया, खत्म हो गया, तो ये देखो सी एच टू को मिल गया एक एच, तो ये बन गया बेटा, ये देखिए सी एच टू को मिल गया एक एच, ये देखो नीचे से टूटा है ना, जैसे ये यहाँ पर गया तो ये मरकरी यहाँ से भग गया तो हाइड्रोजन नीचे की तरफ लग गया आकर के, तो देखो ओ एच लगा है ऊपर, एच लगा है नीचे, एंटी एडिशन है। देखो तो सिर्फ हम पढ़ रहे हैं एच और ओ एच ही तो ऐड हुआ, पूरी स्टेप में बेटा ऐड ही क्या हुआ है, वाटर ऐड हुआ है, क्योंकि एच ओ एच को मिला के कहते क्या, वाटर ही तो कहते हो तुम, एंटी एडिशन हुआ था। और मार्कोनिकॉफ कह सकते हो, क्यों, अगर मैं इसे ओवरऑल देखूं तो देखो जरा ओ एच लगा है इस वाले कार्बन पर, तो सर ये वाला कार्बन कौन सा था, ये वाला कार्बन कौन सा था, यहाँ देखो बेटे ये वाला कार्बन कौन सा था, ये वाला कार्बन वो था जो डबल बॉन्ड में हाइड्रोजन कम लिया हुआ था, और मार्कोनिकॉफ ने कहा था नेगेटिव चीजें कम हाइड्रोजन वाले पे लगते हैं और जो पॉजिटिव चीजें हैं वो ज्यादा हाइड्रोजन पे लगते हैं। तो ये तो मार्कोनिकॉफ, यानी सिंपल अपने को सिर्फ वाटर ही ऐड करना, लेकिन मैकेनिज्म में क्या याद रखना बेटा, पहले एच जी एसिटेट को आप तोड़ोगे, एच जी ओ एसिटेट को प्लस माइनस में टूटेगा, फिर ये इसके साथ मिलकर के रिंग फॉर्म करेगा, रिंग फॉर्म के बाद बेटा उसी का एच टू ओ इसमें आएगा, बीच वाले में लगेगा, एच टू ऊपर लगेगा, हाइड्रोजन का बॉन्ड खींच लेगा, ठीक है, और उसमें ओ एच लग जाएगा, एंटी एडिशन यहाँ पर ऑक्सी मर्क्यूरेशन खत्म हो जाएगा। अगले में बेटा N A B H four, फिर वो भी रीजेंट प्लस माइनस में टूटेगा, B B H minus four, फिर B H three plus H minus में टूटेगा, फिर इसमें से एच माइनस आएगा, जो जो हमारा एंड प्रोडक्ट आया था ऑक्सीमर्क्यूरेशन का, उसी में एच माइनस आकर के जुड़ जाएगा, उस कार्बन में जैसे मरकरी लगा है, जैसे वो जुड़ेगा तो मरकरी का बॉन्ड टूटेगा, जब मरकरी को उसके इलेक्ट्रॉन मिलेंगे तो वो ओ ए सी से अपने बॉन्ड तोड़ लेगा। इस तरह से हम देखा मरकरी अलग हो जाएगी, ओ ए सी अलग हो जाएगी, और यहाँ पर हमें दिख रहा है कि एच नीचे की तरफ लग जाएगा, और क्योंकि एच ओ एच ऊपर लगा, एच नीचे लगा, तो हमने कह दिया एंटी एडिशन है, और ये मार्कोनिकॉफ भी फॉलो कर रहा है। और ध्यान सुनो बेटा, कहीं पर भी कोई कार्बोकैटायन बना नहीं है तो कोई रीअरेंजमेंट नहीं है। तो बेटा समरी ये है कि एडिशन हुआ है वाटर का मार्कोनिकॉफ रूल से, बिल्कुल ठीक बात, बहुत बढ़िया। दूसरा बेटा कोई भी अरेंजमेंट नहीं क्योंकि कोई कार्बोकैटायन फॉर्मेशन नहीं, और बेटा एंटी एडिशन हुआ है। क्या हुआ है बेटा यहाँ पे, एंटी एडिशन हुआ है। अब दो चीजें आपको याद रखनी सोर्सेस कैसे, जैसे OH कहां से आया था बेटा, फर्स्ट रिएजेंट से आया था, याद है, H G O A C twice, और साथ में क्या था बेटा एच टू ओ, और यही एच टू ओ से ही तो ओ एच आया था, तो देखो मैंने लिखा है H two O, first step के एच टू ओ से आया। सर एच कहां से आया बेटा, वो हमें N A B H four से मिला था, याद करो, एन ए प्लस में टूटा, बी एच फोर और ये माइनस, फिर बेटा ये टूटता है B H three plus H minus, फिर यही जाकर के अटैक करता बचे हुए। क्लियर क्लियर हो गई बेटा, है ना। तो कुल मिला के वाटर ही ऐड किया, बस एंटी एडिशन एंड मार्कोनिकॉफ। अब बेटा जो आपने अभी यहाँ पढ़ लिया ना, सेम आपको पढ़ना है किसमें हमारे। अच्छा ये कुछ क्वेश्चन है, जैसे मान लो बेटा अब ये क्वेश्चन आ जाए, आपको मालूम है ना, देखो क्या H G O A C two और N A B H four दिख रहा है, ये रीजन दिख रहा है बेटा मतलब समझ जाना सर ये तो ओ एम डी एम है और ओ एम डी एम में कुछ नहीं, अपन ओ एच ऐड करते हैं और एच ऐड करते हैं, बस एंटी एडिशन करते हैं और बेटा ये मार्कोनिकॉव रूल फॉलो करता है, बस सीधे लगा दो बेटा। तो ये देखो तो कार्बन दिख रहा है, ये तो आपको दिख रहा नहीं दिख रहा बेटा, बहुत बढ़िया। क्या करना है, अच्छा कार्बोकेटाइन तो नहीं बनाओगे ना, इसमें रीअरेंजमेंट कर देना धोखे से भी, क्योंकि रीअरेंजमेंट नहीं है अभी तो पढ़ के आया तुम, तो रीजेंट देखा ओ एम डी एम पहचान लिया। अब बेटा क्या होगा, ये देखो यहाँ पर सर इसके पास हाइड्रोजन कम है, मतलब इसमें ओ एच लगा देंगे, इसमें क्या लगा देंगे बेटा ओ एच, सर इसके पास हाइड्रोजन ज्यादा मतलब इसके ऊपर क्या लगा देंगे एच, और एंटी एडिशन करना है क्योंकि रीजेंट हमें साफ साफ बता रहा है ओ एम डी एम है और ओ एम डी एम में एंटी एडिशन होता है। देखो बेटा ये यहाँ से एक बॉन्ड हट जाएगा पूरा का पूरा, देखो यही स्ट्रक्चर तो बना, ये रहा। समझ गए नहीं समझे, क्वेश्चन सीधे कर दिया तुमने बोर्ड का एक क्वेश्चन। जैसे मान लो ये रहा बेटा एक और क्वेश्चन देखो, यहाँ पे देखो तुम्हें दिख रहा है ये कार्बन ये कार्बन, अब देखो कहीं और डबल बॉन्ड तो है नहीं, यहाँ यहाँ कहीं डबल बॉन्ड नहीं है, यहाँ कहीं डबल बॉन्ड नहीं, बस इन्हीं दो कार्बन के बीच डबल बॉन्ड है और ये कार्बन है। क्लियर कहानी। अब देखो तुमको क्या करना है, तुमको करना है, अच्छा कार्बोकेटाइन इसमें तो मतलब नहीं है हमें, है ना, कुछ मतलब नहीं है उसका, एंटी एडिशन से याद रखना। देखो रीजेंट हमें साफ साफ बता रहा है कि सर ओ एम डी एम है, ओ एम डी एम है तो हमें अब ऐड करना। अब बेटा इसमें ऐड कैसे करोगे, तो बहुत ध्यान सुनना, कुछ नहीं करना है। ये जो अपना तुम्हारा डबल बॉन्ड है इसे तोड़ दो, ठीक है। तो मान लो तुमने ये वाले कार्बन पे तुमने प्लस चढ़वा दिया है ना, ये तो हमारा अपना बॉन्ड टूटा तो ये तो बनेगा, जितना मेजर हो सकता है उतना तो बन ही जाएगा वो, ठीक। इस पर प्लस लग गया, जैसे बेटा प्लस लग गया, अब क्या करते हैं बेटा, अगली चीज क्या होती है हमारी, अरे अभी तो बताया था एक तरफ OH लगा दो और एक तरफ क्या लगा दो एच। अब देखो ये कार्बन और ये कार्बन बेटा इसके पास हाइड्रोजन जो है ना, इसके पास हाइड्रोजन ज्यादा है और ये वाले कार्बन के पास हाइड्रोजन कैसा है बेटा, कम है। और कहाँ जाना है बेटा, मार्कोनिकॉफ लगता है ना, कम हाइड्रोजन के पास क्या लगेगा, माइनस वाली चीज। तो देखो जरा ये OH यहाँ पे लग गया। अब आप ध्यान सुनो बेटा, एक होता है वेज शेप, वेज और डैश शेप तो आपने पढ़ा होगा उम्मीद करता हूँ। वेज डैश क्या होता है, कुछ नहीं, जैसे वेज डैश ये इसलिए होता है बेटा, जैसे मान लो कि यहाँ पर तुम्हें मैं इससे सिखा देता हूँ। देखो बेटा जैसे मान लो बेटा कार्बन का आपको मालूम है कि स्ट्रक्चर कैसा होता है, यहाँ पर एक कार्बन हो गया है ना, टेट्राहेड्रल होता है ना, तो केकड़े जैसा खड़ा होता है, जैसे एफिल टावर होता है। जैसे ये कार्बन हो गया बेटा, एक हाइड्रोजन ऊपर एक हाइड्रोजन इधर। लेकिन एक बात बताओ, ये क्या अभी स्टेबल रह पाएगा? नहीं, ये इधर भी गिर सकता है और ये इधर भी गिर सकता है। बेटा इधर रुकने के लिए क्या इधर भी एक पैर होना चाहिए, और पीछे ना गिरे, इस तरफ ना गिरे, मेरी तरफ ना गिरे, इसलिए इधर भी एक पैर होना चाहिए। तो बेटा जो आपको दिखेगा ना, अब देखो आपको दोनों अगर इसके बॉन्ड दिखाने, देखो चार हाइड्रोजन होते हैं, एक ऊपर की तरफ हो गया, एक इधर की तरफ हो गया, तो इधर की तरफ वाला इसको इधर नहीं गिरने देगा, इधर वाला जो होगा वो उधर नहीं गिरने देगा, इधर वाला जो होगा वो इधर नहीं गिरने देगा। तो देखो चार हो गए, एक ये इधर दो, आपकी तरफ वाला तीन और मेरी तरफ वाला चार। तो यही होता है टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर। तो ये क्या बता रहा है बेटा ना कि कहीं स्ट्रक्चर गिरता है। अब एक बात बताओ बेटा, आपको कौन सी तीन चीजें विजिबल होंगी? आपको ऊपर की एक लाइन दिख रही होगी हाइड्रोजन की, नीचे की इधर वाली साइड वाली दिख जाएगी। अब बेटा जो प्लेन के इस तरफ है, ये प्लेन से बाहर हो गए, तीन चीजें तो प्लेन में थी, दो हाइड्रोजन तो प्लेन पे हो जाते हैं, एक ऊपर की तरफ एक इधर की तरफ, लेकिन एक हाइड्रोजन कहाँ होता है बेटा, सामने की तरफ होता है। अब बेटा जो सामने की तरफ है उसे लाइन से दिखाओगे कि वेज शेप से दिखाओगे? वेज मतलब क्या होता है बेटा, सॉलिड लाइन, थोड़ी सॉलिड तरीके से, मोटे तरीके से ऐसे दिखाया जाता है। देखो ये कि भैया हमें नजर आ रही है, आपको अगर इधर से देखोगे तो ये आपको नजर आएगी, लेकिन अगर मैं इधर से देखूंगा तो मुझे ये वाली नजर नहीं आएगी, मुझे ये वाली नजर आएगी। तो जो आपको नजर आती है ना, देखो इनको तो अपन लाइन से ही दर्शाएंगे, लेकिन क्योंकि ये प्लेन के बाहर है दूसरी वाली हाइड्रोजन, तो बेटा उसको दूसरी चीज से बोलना शुरू किया अपन ने, तो उसे क्या बोलना शुरू किया अपन ने, वेज।
तो हमने कहा कि ये जो बाहर लाइन आ रही है वो वेज है, और जो हमें नहीं दिखाई देगी बेटा वो डैश डैश हो गई। उसे क्या बोलते हैं डैश डैश, क्योंकि डैश डैश आप लगाते ही का वो एक्सिस के लिए याद करो, डैश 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 लगाते हैं सिलेंडर के बीच में, क्योंकि सिलेंडर तो बाहर से कवर होता है, एक्सिस कहाँ से दिखेगी तुम्हें, तो तुम डैश डैश लगा के बता रहे हो कि मुझे दिख नहीं रही, लेकिन वो है वहीं पर। तो बेटा याद रखो इसके पीछे वाला पैर तुम्हें दिखेगा नहीं, तो इसके लिए क्या लगाओगे, डैश लगाओगे। अब एक बात आओ बेटा, क्या यहाँ पर, यहाँ पर इस कार्बन पर हमें एंटी एडिशन करना है, मतलब ये इस पूरे स्ट्रक्चर में एंटी एडिशन करना है। अगर तुमने OH को लगाया है, देखो जरा OH को अगर तुमने सॉलिड में लगाया मतलब तुम्हें दिख रहा है, तो फिर H बेटा क्या सिर्फ अपन ऐसे बना के छोड़ सकते थे, देखो जरा, क्या ऐसे बना करके छोड़ सकते थे इसको कि यहाँ पर आप OH लगा दो और यहाँ पे H लगा दो? नहीं, इससे क्या होगा बेटा, ऐसा लग रहा है दोनों एक ही प्लेन पे है, दोनों प्लेन एक ही नहीं है, इसके लिए क्या करना पड़ेगा, एक को सर बना देते हैं कि वेज है और एक को क्या बना देंगे बेटा कि डैश है। तो अगर वेज वाला इधर है तो डैश वाला इधर है, एंटी एडिशन होना चाहिए ना OMDM में, एंटी एडिशन होना चाहिए। मेरी बात समझ में आ गई? बहुत बढ़िया बच्चों, है ना। अब चलते जाओ। अब देखो बेटा ये रहा, अब देखो सोर्स से क्वेश्चन कैसे आता है जरा समझ लो। सोर्स से ये क्वेश्चन जरूरी है बेटा, जैसे H2O लिखा है ना, तो H2O से हमेशा क्या आता है, OH आता है, और NaBH4 से क्या आता है बेटा, H आता है। NaBH4 ये H लिखा है ना, NaBH4 इसी में से H आ जाएगा, H2O में से H है ना जो, इससे OH आ जाता है, ठीक है। अब जरा देखो इससे क्वेश्चन कैसे बनता है। जैसे मान लो बेटा ये रहा, ये एल्कीन आपको सामने दिख रहा है, मैंने एक बार रीजन में बेटा ये दिखा, देखो H G O A C two यहाँ तक ठीक है, लेकिन देखो H2O ना लिख करके D2O लिख दिया है। अब एक बात आओ बेटा, जब H2O से OH आता था तो D2O से क्या आएगा बेटा, OD आ जाएगा, ठीक है। ये देखो जरा, फिर आपने OD क्या किया, जो ऐसा कार्बन जिसके पास हाइड्रोजन कम है उसके ऊपर लगा दिया, बात समझ में आ गई। अब सर मान लो, अच्छा यहाँ देखो बेटा NaBH4 ही लिखा है, तो BH4 मतलब H ही आएगा, तो देखो H नीचे लगा दिया, बहुत बढ़िया। लेकिन मान लो रीजेंट ऐसा हो जाए बेटे कि HgOAC2 और ये H2O ही रहे, तो H2O है तो फिर OH ही आएगा, वो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर मान लो NaBH4 ना हो, NaBD4 हो, तो कोई बात नहीं सर, जब NaBH4 होता तो H आता है, तो BD4 है तो D आएगा, तो D नीचे लगा दूंगा, ये रहा बेटा, समझ में आ गई मेरी बात। इसीलिए सोर्स बहुत जरूरी है बेटा, है ना, रटना भी बहुत तरीके से होना चाहिए। तो याद रखो मैंने यहाँ पर समरी में ना सब बना दिया है और आपको सब समझ में आ जाएगा। क्लियर है कहानी बेटा? शाबाश। अब बेटी अगली स्टेप, अब अगले स्टेप बेटा खत्म है ना, खत्म है अभी इतने में खत्म बेटा। HBO मैंने कहा था ना एल्कीन से बनाने के तीन तरीके हैं, एसिड कैटलाइज्ड हाइड्रेशन, दूसरा आपका हो गया OMDM जो आपने बहुत से सीख लिया, और बेटा अगला है HBO, बड़ी प्यारी चीज है। इसमें बेटा हाइड्रो, ये देखो पूरा फुल फॉर्म देखो, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। तो बेटा इसमें भी दो स्टेप है, देखो पहली स्टेप में, फर्स्ट स्टेप में आपका हाइड्रोबोरेशन होगा और सेकंड स्टेप में आपका ऑक्सीडेशन होगा। जैसे वहां पर ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन हुआ था। अब सर दो स्टेप है तो दो रीजेंट अलग अलग लगेंगे बेटा। तो पहली स्टेप में जो रीजेंट लग रहा है उसका नाम है बी टू एच सिक्स और टी एच एफ। अब ये टी एच एफ क्या होता है बेटा, टी एच एफ का नाम है टेट्राहाइड्रोफ्यूरान। याद देखो बेटा टेट्राहाइड्रोफ्यूरान, ये रहा, ये रहा टेट्राहाइड्रोफ्यूरान। ये फ्यूरान आपने स्ट्रक्चर बायोमोलिक्यूल में सुना होगा, ऑक्सीजन और इस तरह से लगा रहता है टेट्राहाइड्रोफ्यूरान, ठीक है। ये है, तो ये आपका पहला रीजेंट हो गया है ना, पहला रीजेंट हो गया, पहली स्टेप का रीजेंट हो गया ये यहाँ से, है ना। अब यहाँ से भी अपन देखेंगे, अच्छा इसमें भी वाटर एडिशन होना है। अब कहाँ से एच और कौन से वाले स्टेप में एच आता है, कौन से में ओ OH आता है, बस यही तो पता करना है बच्चों, और बाकी आपके लिए सिंपल है। और आपको मालूम है ना ये एंटी मार्कोनिकॉफ में काम करता है, सिन एडिशन मतलब कि एक ही तरफ दोनों में एडिशन हो जाएगा, सब तो आपने पहले ही सीख लिया था। इसमें कार्बोकैटायन यहाँ पर भी नहीं बनना है, वाटर का एडिशन मात्र कर देना है। सेकंड स्टेप के रीजेंट कौन है बेटा यहाँ पर, एच टू ओ टू और O H minus, H two O two और ओ एच माइनस, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेप अपन करने जा रहे हैं बेटा हाइड्रोबोरेशन, ठीक है। अब देखो आपको मालूम है ना वहां पर भी H G O A C two ने पहले आपस में रिएक्शन किया था, बस बेटा यहाँ पर भी देखो जरा यही रिएजेंट पहले तो आपस में रिएक्शन करेंगे। तो ये रहा बेटा बी टू एच सिक्स, ये हाइड्रोबोरेशन शुरू हो चुका है, बी टू एच सिक्स था और बेटा साथ में क्या था, टी एच एफ था। ये देखो रिएजेंट वही है ना, बी टू एच सिक्स और टी एच एफ। अच्छा मैं क्वेश्चन तो आपको पहले ही करा दूं जरा, ये देखो क्वेश्चन यहाँ पे लिखा हुआ है, क्या है बेटा, ये एल्कीन है यहाँ पर, क्या बेटा ये एल्कीन, अरे स्पेलिंग खराब हो रही है, कोई बात छोड़ो। एल्कीन है बेटा, क्या होगा बेटा, मैंने क्या बताया था, एंटी मार्कोनिकॉफ लगेगा, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल लगेगा यहाँ पर बेटा। वो क्या कहता है बेटा कि ज्यादा हाइड्रोजन वाले पर माइनस वाला चीज लगेगी, तो देखो लग गया ओ एच यहाँ पर, ये देखो इसमें लग गया, और कम हाइड्रोजन वाले पर बेटा एच लग जाएगा, तो ये लग गया यहाँ पर। अब देखो क्या दोनों एक ही तरफ है बेटे, बस ये तो कहानी है सर। यही अगर अपोजिट होते तो अपन कह देते मार्कोनिकॉफ, अब नहीं है तो एंटी मार्कोनिकॉफ, ठीक है। बहुत बढ़िया, सिंपल है, करना यही है, क्वेश्चन देख करके तो बेटा यही करना है जो आपने सीख लिया। लेकिन अब रिएक्शन मैकेनिज्म देखेंगे तो पहले हम हाइड्रोबोरेशन देखेंगे। होगा क्या बेटा, हाइड्रोबोरेशन जो कि फर्स्ट स्टेप है, उसके जो फर्स्ट स्टेप के जो दो रीजेंट है वो आपस में पहले भिड़ेंगे। तो देखो बेटा बी टू एच सिक्स और ये T H F, T H F मतलब टेट्राहाइड्रोफ्यूरान हो गया। अब देखो बेटा जैसे ही इसका रिएक्शन होगा तो ये जो बी टू एच सिक्स देख रहे हो ना, ये बी टू एच सिक्स क्या है बेटा, डायमर है। ये क्या ये डायमर है, किसका है बेटा, बी एच थ्री का। बी एच थ्री का डायमर मतलब दुगना हुआ ना, जैसे ये बी एच थ्री है, अगर मैं इसे टू इंटू कर दूं तो ये बी टू एच सिक्स हो जाएगा ना, समझ गए नहीं समझे। तो ये इसका मोनोमर है और ये इसका डायमर है। बी टू एच सिक्स क्या है, डायमर है। तो जैसे आप टी एच एफ में से डालोगे ना तो बेटा यहाँ से ये अपने मोनोमर यूनिट में टूट जाएगा दोनों में, है ना, दोनों दो मोनोमर यूनिट में टूट जाएगा। बी टू एच सिक्स कुछ नहीं, दो बी एच थ्री से ही तो बना था। तो ये देखो ये बी, ये एच, ये एच और ये एच, तो ये क्या बन गया बेटा, टू बी एच थ्री, ठीक है, टूट गया बस, ये फर्क होता है, इतना टूट जाता है। अब क्या होगा बेटा, आपको पता है यही जो बी एच थ्री आपका टूटा है ना, ये बेटा जाएगा, जैसे वहां पर गया था ज्यादा ना, टूटने के बाद एल्कीन में हमला करने गया था, तो बस बेटा ये देखो एल्कीन ये लिखी है आपकी और ये आ गया आपका बी एच थ्री। अब देखो बच्चों बड़ी प्यारी चीज होगी, मैं आपको समझाने वाला हूं इसी चीज को, देखना है ना, इसको हटा देता हूं मैं आपको यहीं पे बना देता हूं थोड़ा सा ताकि आपको दिखे वो चीज। देखो क्या होगा बेटा, ये ना धीरे धीरे कई, अब बॉन्ड जब भी दो चीजें पास आएंगे तो बॉन्ड फॉर्मेशन बॉन्ड ब्रेकिंग तो चलता ही। तो देखो बेटा ये यहां से बॉन्ड फॉर्मेशन होने लगेगा, यहां से बोरॉन के साथ इसका बॉन्ड फॉर्मेशन होने लगेगा, ये जो बॉन्ड है ना बेटा ये वाला बॉन्ड ये यहां से टूटने लगेगा, तो यहां से बॉन्ड ब्रेकिंग होने लगेगी, और ये जो हाइड्रोजन और बोरॉन है बेटा इनके लिए भी यहां से बॉन्ड की ब्रेकिंग। तो देखो बेटा ये बॉन्ड टूट जाएंगे, एक बॉन्ड ये टूट जाएगा, एक बॉन्ड ये, तो यहाँ एच और बी से तो ये एच बी तो मतलब एच तो छूट गया ना। तो देखो ये यहाँ पर देखो यही मैंने बताया हुआ है, देखो जो डबल बॉन्ड है देखो ये बॉन्ड बी बी मतलब बॉन्ड टूट रहा है, बी एफ मतलब यहाँ पर से बॉन्ड बन रहा है, कार्बन बोरॉन के साथ बना रहा है, बोरॉन अपने इस वाले हाइड्रोजन से, ये देखो बॉन्ड ब्रेकिंग टूट रही है, तो, तो याद रखना आमने सामने, इधर बॉन्ड ब्रेकिंग तो बॉन्ड ब्रेकिंग, इधर बॉन्ड फॉर्मेशन तो इधर से बॉन्ड बन जाएँगे, आजू बाजू से बॉन्ड बन जाएँगे और इधर उधर से बॉन्ड टूट जाएँगे। और यहाँ पे डबल बॉन्ड था ना तो एक बॉन्ड टूटेगा अभी, ठीक है, एक बॉन्ड टूटेगा। तो देखो ये एक बॉन्ड गायब हो जाएगा, तो मतलब ये पूरा स्ट्रक्चर आपको कैसा दिखेगा बेटा, ध्यान सुनो। इधर से फॉर्मेशन हुई तो बी सी एच एच, तो बी ये देखो सॉरी आर सी एच और ये एच लग गया, देखिए एच और बी के बीच में बॉन्ड टूट गया, देखो यहाँ पे खाली है, देखो यहाँ पर, यहाँ पर देखो कुछ भी नहीं है, दिख रहा है ये एरो में जहाँ पे घुमा रहा, ये नजर आ रहा है यहाँ पर, कहाँ देख रहे हो पता नहीं तुम लोग, ये बेटा यहाँ, यहाँ पर देखो कुछ भी नहीं है, ठीक है, यहाँ पर कुछ भी नहीं है। अब देखो यहाँ से डबल बॉन्ड हट गया, पहले यहाँ पर डबल बॉन्ड था वो डबल बॉन्ड हट गया, और ये यहाँ पर ही बॉन्ड फॉर्मेशन वाले थे, ये बॉन्ड फॉर्मेशन हो गया। क्लियर है कहानी। अब मेरी बात ध्यान सुनो बेटा, क्या यहाँ पर एच लगा और क्या यहीं पर बी एच टू लग गया, ठीक है। ये देखो बेटा क्या दोनों सेम साइड लगे, तो बेटा सिन एडिशन है। क्या हो गया बेटा, सिम एडिशन। याद करो वहां पे एच जी ओ सी और ओ एच जब लगा था पहली स्टेप में जब चल रहा था अपना, तो ये हुआ था कहानी। अब देखो बेटा जानते हो ये चीज कब तक चलेगी, अभी आपने तीन बी एच थ्री में से एक ही एच तो हटाया है, अभी भी कितने एच बचे हैं, अभी भी दो एच इसके पास और बचे हैं, इनको भी इससे तोड़ तोड़ करके हटाना पड़ेगा। अब मेरी बात ध्यान सुनना बेटा, तुम इसको देखो जरा, अगर इस एच को इसमें जोड़ दोगे तो क्या ये ऐसा नहीं बन जाएगा R C H two C H two, ये देखो इस एच को इसमें लिख दोगे तो सी एच टू, ये सी एच टू, और फिर बेटा ये किससे लगा हुआ है यहाँ पर, ये लगा है बी और ये इसके दो एच बचे हुए हैं, ये एच और एक ऐसे एच लिख दिया मैंने मान लो। क्लियर है कहानी। अब बेटा तो उसको थोड़ा सा पलट के लिख दोगे तो कैसा दिखेगा ये, थोड़ा मतलब ऐसा उल्टा करके लिख देंगे आप। देखो जरा उल्टा करके लिखेंगे तो इसी चीज को अगर उल्टा करके लिखो, मैं बता रहा हूँ क्यों ऐसा पढ़ना है अपने को, उल्टा करेंगे मतलब एच बी एच ऊपर आ गया और नीचे की तरफ क्या आ जाएगा बेटा, यहाँ से देखो जरा ये सी एच टू है ना, इधर सी एच टू और ये बेटा आर, ऐसे दिखेगा ये, ऐसे दिखेगा बेटा, बस यही मैंने यहाँ पर बनाया हुआ है, यही मैंने यहाँ पर बनाया हुआ। तो कुछ नहीं बेटा, ये जो चीज़ थी ना पूरा प्रोडक्ट जो आपका पहले बना था उसी को घुमा फिरा करके यहाँ बनाया, तो वो पहले कैसे बना और फिर कैसे दिखा और फिर क्यों लिखा, अब क्यों ऐसा किया मैंने बताया ना आपको। देखो अभी भी दो हाइड्रोजन बचे हैं तो अब ये हटेंगे तो क्या होगा बेटा, ये जो पूरा प्रोडक्ट बना है ना, ये जितना प्रोडक्ट बना है ये वापस से एक अल्कीन से फिर से रिएक्शन करेगा, नया एल्कीन। अब ये छोड़ दो, ये तो एक प्रोडक्ट बन गया, ये रहा वो प्रोडक्ट बन चुका है, ये रहा, खत्म हो गया प्रोडक्ट, लेकिन अभी भी बोरॉन के पास दो हाइड्रोजन है, तो बेटा ये अब ये जो प्रोडक्ट बना है ये दोबारा एल्कीन से मिलेगा, दोबारा एल्कीन, तो देखो दोबारा एल्कीन आ गया, ये रहा दोबारा एल्कीन आ गया, और ये जो प्रोडक्ट बना था वो ये आ गया। फिर से क्या बेटा आपको नजर आ रही कुछ, फिर से क्या आपको कुछ नजर आ रही है, फिर से आपको नजर आ रही होगी एक बात, देखो जरा ध्यान से, ये देखो ये यहाँ पर बॉन्ड फॉर्मेशन, बॉन्ड फॉर्मेशन, लेकिन बेटा यहाँ से क्या होगा, bond breaking, bond breaking, clear है कहानी। बॉन्ड ब्रेकिंग होगी नहीं होगी, तो देखो यहाँ सी एच में एच जुड़ेगा, तो देख सी एच में एच जुड़ गया, ये रहा, ये एक बॉन्ड हट गया, यहाँ से हट गया वो, और ये इनके बीच में बॉन्ड लगने वाला, तो देखो बॉन्ड लग गया, क्या बन गया बेटा, नहीं बना। अभी भी देखो अभी अब क्या हुआ है, आपने बोरॉन से एक और हाइड्रोजन तो खींच लिया, हटा लिया यहाँ से, लेकिन अभी भी इसके पास एक और हाइड्रोजन बचा हुआ है। तो बेटा देख जरा क्या नया प्रोडक्ट बन के तैयार हो गया फिर से। अब ये पूरा का पूरा जाकर के फिर से एल्कीन से रिएक्ट करेगा। मेरी बात समझ में आ रही है बेटा? अब मेरी बात ध्यान सुनना जरा, सर इसको अपन कैसे लिख सकते हैं, मैं थोड़ा सा तुमको गाइड कर देता हूँ, बहुत अच्छे सुनना। देखो बेटे याद है ना मैंने इसको उल्टा सीधा सब आपको समझाया हुआ है। देखो यहाँ देखो जरा, क्या ये R C H two C H two दिख रहा है तुमको? और यहाँ पर देखो बेटा, यहाँ पर भी R C H two C H two नजर आ रहा है तुम्हें, ठीक है ना। ये लगे ना, अब आप इन्हें एक तरफ लगा दो। ये देखो तो मैंने क्या किया, R C H two C H two ये रहा, R C H two C H two ये रहा, और बोरॉन पे हाइड्रोजन था वो बेटा ये रहा। तो देखो इसी चीज को अपन ने ऐसे बना लिया, इसी चीज को अपन ने ऐसे बना लिया। क्लियर कहानी? और देखो फिर से नए एल्कीन से आकर मिलने के लिए बेटा अब क्या होगा फिर से बेटा, यहाँ पर बॉन्ड फॉर्मेशन होगी, यहाँ पर बॉन्ड फॉर्मेशन होगी, ये डबल बॉन्ड का एक बॉन्ड टूटेगा, ये ब्रेक होगा। अब देखो बेटा जैसे ही ऐसा हुआ तो देखो बेटा कि ये बनेगा, ये एच लग गया इसके पास, ये एच लग गया और यहाँ पर से ये बॉन्ड जुड़ गया। अब एक बात बेटा, क्या बोरॉन के पास और कोई हाइड्रोजन बचा क्या? नहीं। अब तुम ध्यान से देखो बेटा, जैसे ही इस हाइड्रोजन को इसमें गिनोगे तो क्या ये भी एक R C H two C H two है? पहले से दो R C H two C H two थे, क्या बोरॉन के पास बेटा तीन R C H two C H two लग गए? ये देखो जरा, एक, ये दो और ये तीन। अब जानते हो इसे ही कहते हैं ट्राई अल्काइल बोरन, और यहीं पर हाइड्रोबोरेशन कंप्लीट होता है आपका। यही है हाइड्रोबोरेशन कंप्लीशन। अब फर्स्ट स्टेप खत्म हुई है आपकी, फर्स्ट स्टेप खत्म हुई है। मैं फिर से रिपीट करता हूँ बेटा, बहुत प्यारी चीज थी, बहुत ध्यान सुनना, मजा आ गया होगा आपको। सबसे पहले बेटा तो हाइड्रोबोरेशन शुरू होती है अपने रीजेंट जो उसके होते हैं, तो B two H six T H F से रिएक्ट करके पहले टूट जाता है। ये देखो तो बी एच थ्री का ये स्ट्रक्चर बन जाता है। फिर ये बेटा बी एच थ्री है ना, बहुत ध्यान सुना, पहुंचेगी एल्कीन के पास और बेटा आजू बाजू से बॉन्ड फॉर्मेशन है ना, और डबल बॉन्ड का एक बॉन्ड टूटेगा और हाइड्रोजन अपने एक बोरॉन अपने एक हाइड्रोजन से अलविदा ले लेगा। तो ए, ए, जो बचेगा बेटा फिर वो पूरा का पूरा फिर एल्कीन पे जाएगा, है ना। फिर जो बेटा बचेगा जब तक उसमें हाइड्रोजन है, है ना, ये देखो बोरॉन के पास हाइड्रोजन है, तो फिर ये पूरा मिल करके फिर एल्कीन के पास पहुंचेगा, और ऐसे करते करते हमारे पास ट्राई एल्काइल बोरेन बना है। आप एक बार वीडियो को बहुत अच्छे सुनना, आपको और समझ में आ जाएगा। तो हाइड्रोबोरेशन कंप्लीट हो गया बेटा, अभी फर्स्ट स्टेप कंप्लीट है। अब क्या बचा है, पूरा नाम क्या है बेटा उसका, एच बी ओ। तो हाइड्रोबोरेशन तो हो गया, फर्स्ट स्टेप थी। अब क्या बचा बेटा, ऑक्सीडेशन, ये हमारी सेकंड स्टेप है। और ऑक्सीडेशन जब अपन कर रहे हैं इसमें अलग रीजेंट थे, इसमें अलग रीजेंट थे, ये तो आपको पता ही होगा, बहुत बढ़िया। अब देखो बेटा, तो ऑक्सीडेशन में हमारे रीजेंट कौन है अपन देख लेते हैं, दोनों रीजेंट एक बार रिवाइज कर लेते हैं। ये देखो फर्स्ट स्टेप में रीजेंट है बी टू एच सिक्स और टी एच एफ, ये तो अभी अपन ने देख लिया। सेकंड में अपने रीजेंट है एच टू ओ टू और O H. H two O two को बेटा क्या अपन ऐसे लिख सकते हैं, H O H O O H लिख सकते हैं ना, देखो एच टू ओ टू बिल्कुल लिख सकते हो, ठीक है। तो इसको ऐसे ही लिखा जाएगा, बहुत ध्यान सुनना। अभी हमारे पास जो स्ट्रक्चर बना है ना वहीं से आगे चलेंगे, ये रहा, यहीं से बेटा अगली स्टेप तो यहीं से स्टार्ट हो जाएगी ना। तो ये देखो यही चीज आपको यहाँ पर ये बड़ी सी बनी हुई नजर आ रही है, सेम बेटा ये देखो ये जो सेम लिखा ना बोरॉन, यही सब है। अब बेटा क्या होगा, इसका एक एक बॉन्ड टूटेगा, एक एक बॉन्ड इसका टूटेगा, एक एक बॉन्ड टूटेगा, और इन सब पे मालूम है ना एच टू ओ टू का हमला होना है। और एच टू ओ टू कैसे लिखेंगे बेटा, H O H H O H, ये जैसे यहाँ पर देखो, इसको मैं थोड़ा सा आपके लिए जूम कर देता हूँ, बहुत ध्यान से देखना बेटा, ये रहा ना, जूम कर दिया हमने। देख बेटे अच्छे से देखना है ना, मैं पेन थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ, ये ले लेता हूँ ग्रीन। जैसे देखो ये आपका ब्रोन बोरॉन हो गया बीच में, ठीक है, ये इससे ये एक बॉन्ड था, ये एक बॉन्ड था, ये एक बॉन्ड था। क्लियर कहानी? आप देख रहे होगे तीनों को, ये देखो ये, ये इससे तोड़ दिया, इससे तोड़ दिया और इससे तोड़ दिया। और क्या है क्या बेटा, बहुत ध्यान सुनना, जब ये बॉन्ड तोड़ रहे हैं तो एच टू ओ टू इधर भी है, एच टू ओ टू इधर भी है, तीन बार है ना, तीन बॉन्ड तोड़ रहे हो आप, तो तीन एच टू ओ टू यहाँ पर रख दिए। क्लियर है कहानी? तीन एच टू ओ टू यहाँ पर हमने रख दिए हैं। इसको थोड़ा सा अलग कर लें, बहुत ज़्यादा कचरा हो जाएगा, मैसअप हो जाएगा फिर।
ठीक है, इसको हटा लेते हैं इस तरह से। चलो अब देखो खत्म बेटा, खत्म है ना, अभी के लिए तो इतना ही करेंगे, थोड़ा सा और बस समझा दूं मैं, थोड़ा सा खत्म कर दूं, फिर कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं आपको। तो देखो क्या किया बेटा, यहाँ पे लिखा एच ओ ओ एच, ठीक है, तो बॉन्ड टूटा, तो देखो जब ये बॉन्ड टूटा, देखो ओ एच मिल गया इसको भी और ओ एच मिल गया बोरोन को भी, ये पहली बार हो गया। फिर आपने बेटा ये बॉन्ड भी तोड़ना था, है ना, ये बॉन्ड भी तोड़ना था हमें, तो फिर से हमने एच ओ एच ओ लिखा, बेटा ये बॉन्ड तोड़ दिया, एक ओ एच मिल गया बोरोन को, एक ओ एच मिल गया इसको। ऐसे बेटा एच ओ एच ओ फिर से लिखा, एक ओ एच इसको मिल गया, एक ओ एच इसको मिल गया। अब आप देखो बेटा ध्यान से, क्या बोरोन को तीन ओ एच मिल चुके हैं और बॉन्ड टूट गया है? तो देखो जरा यहाँ देखो, ये देखो बोरोन को तीन ओ एच मिले थे। अब अगर बेटा इसका इंटू कर दोगे तो देखो जरा क्या बनेगा, थ्री ओ थ्री का इंटू ओ में भी होगा, थ्री का इंटू इसमें भी होगा, तो यानी ये B O three H three बनेगा। इसको थोड़ा सही से लिखोगे तो क्या ऐसे लिख सकते हैं, H three B B O three. बेटा जानते हो इसे बोरिक एसिड कहते हैं, क्या बोलते हैं बेटा इसे, बोरिक एसिड। देखो बोरिक एसिड बन गया, बोरिक एसिड बन गया। लेकिन हमें तो अल्कोहल बनाना था, अल्कोहल बनाना था, तो देखो बेटा अल्कोहल कहाँ बना है, थोड़ा सही फिट कर दूं मैं, ये रहा है ना, आवाज आ बेटा अल्कोहल, ये देखो कहाँ है, ये रहा, यहाँ देखना, ये, ये रहा। देखो तो बेटा जब ये B O H O H अलग हो गया तो बेटा ध्यान सुनो जरा, क्या ये R C H two C H two O H है, ये R C H two C H two, ये देखो ये R C H two C H two O H और ये R C H two C H two O H. तो बेटा यहाँ से तो देखो R C H two C H two O H, बेटा क्या अल्कोहल नहीं है, ये अल्कोहल नहीं है? और देखो तीन अल्कोहल बने, तो देखो ये लिख दिया अपन ने, तो अल्कोहल तो बन गया साहब, अल्कोहल तो बन गया यहाँ पर। बेटा फर्क क्या पड़ा, बहुत ध्यान सुनना जरा, ये देखना अल्कोहल मतलब देखो क्या हमारे पास ये, ये बना ना, ये बना, ये बना, और हमारे पास था क्या बेटा C H double bond C H two, यही था। आपने अपने, अ, रीजेंट इस्तेमाल कर दिए बेटा, क्या क्या, अ, जो, अ, बी टू एच सिक्स और, अ, आपका साथ में क्या था इसमें, अ, क्या लिया था यार उसने, टी एच एफ, साथ में था टी एच एफ, ठीक है। और सेकंड स्टेप में क्या था बेटा, H two O two, H two O two और ओ एच माइनस, ये था। तो क्या बताया था मैंने, सिन एडिशन होता है, और सिन, सिन एडिशन मतलब एक तरफ होता है, और एंटी मार्कोनिकॉफ क्या बोलता है बेटा, ज्यादा हाइड्रोजन की तरफ निगेटिव चला जाएगा। तो देखो जरा आर, अ, ये सी, ये, ये यहाँ पर बेटा क्या है, यहाँ पर कम हाइड्रोजन है, है ना, तो कम हाइड्रोजन वाले में हाइड्रोजन ऐड होता है, और, अ, ज्यादा हाइड्रोजन वाले के पास क्या जाता है बेटा, यहाँ पे, अ, ज्यादा हाइड्रोजन वाले के पास जाता है ओ एच। तो देखो जरा ये हुआ, तो यही है ना, यही तो है, इसी को तो कहते हो तुम आर सी एच टू, ये देखो R C H two, R C H two C H two O H, R C H two C H two O H, R C H two C H two O H, R C H two C H two O H. बस ये ओ एच मैंने सामने लिख दिया, इसका मतलब ये नहीं कि कहीं ये बेटा एक तरफ से ऐड हुआ है, तो ये ओ एच को बेटा मैंने इधर लिखा, आपको इधर लिखना जैसे ये लिखा हुआ है। और ये देखो इसमें एक हाइड्रोजन आ गया ना, ये देखो पहले तो सिर्फ सी एच था ये वाला कार्बन, तो सिर्फ सी एच था, एक हाइड्रोजन अलग दिख रहा, मतलब ये भी नीचे लगा। तो बस बेटा यही मैं बता रहा हूँ बहुत देर से आपको कि यहाँ पर भी सिर्फ वाटर ही ऐड हुआ, सेम साइड ऐड हुआ, मार्कोनिकॉफ्स की वजह से हुआ। तो देखो समरी यही है, एडिशन ऑफ वाटर हुआ एंटी मार्कोनिकॉफ से, कोई भी रीअरेंजमेंट नहीं होगा, सिन एडिशन हुआ। अब हमें सोर्सेज पता करने हैं, भाई एच टू ऐड हुआ है तो मतलब कहाँ से एच आया और कहाँ से ओ एच आया। तो बेटा यहाँ पर उल्टा है, वहां पर तुमने देखा होगा पहली स्टेप से ओ एच आया था और एच आया था दूसरी स्टेप से।
तो ये तो है ही ना, दोनों आपस में उल्टे हैं। तो यहाँ पर बेटा क्या होगा, एच आएगा पहली स्टेप से, फ़र्स्ट स्टेप से आता है एच, और कहाँ से आता है बेटा, बी टू एच सिक्स से आता है। अब देखो बी टू एच सिक्स से यहाँ पे एच लिखा है तो वही रहेगा, और बेटा ओ एच कहाँ से आया है, यहाँ ये आया है एच टू ओ टू से, ठीक है, और ये सेकंड स्टेप में आता है, ठीक है दोस्तों। चलो अब देखो बेटा, अब एक क्वेश्चन कर लेते हैं। जैसे मान लो ये क्वेश्चन है हमारे पास, कुछ नहीं परेशान नहीं होना, बहुत ध्यान सुनना, ये डबल बॉन्ड कार्बन दिख रहा है, मुझे होता कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन यही दोनों है हमारे पास, किसके पास ज्यादा हाइड्रोजन है, इसके पास, मतलब इसी में क्या हो जाएगा बेटा, ओ एच लग जाएगा, तो लग गया यहाँ पर बेटा, इसके पास क्या लग जाएगा, फिर बनी बात है एक हाइड्रोजन ही लग गया बेटा, खत्म, क्वेश्चन हो गया सॉल्व, है ना। बस क्या देखा अपन ने, अपन ने देखा बेटा कि रीजेंट क्या है, तो बी एच थ्री ये सब जो लगे हैं ये अपने रीजेंट हो जाते हैं ना, B B two H six और ये सब। अब देखो आपको सोर्स पता होना चाहिए था, मैंने सोर्स आपको बताया बेटा एच कहाँ से आता है, बी टू एच सिक्स या बी एच थ्री से। तो देख बेटा यहाँ पर देखो, ऊपर वाले में तो बी टू एच सिक्स या एच ही लिखा हुआ है, तो यहाँ से तो एच ही आएगा, लेकिन नीचे देखना बेटा ध्यान से, यहाँ पर एच टू ओ टू लिखा है तो यहाँ से ओ एच ही आएगा, तो देखो ये सही हो गया। लेकिन मान लो बेटा यहाँ पर बी एच थ्री ना हो, बी टू एच सिक्स या बी टू डी सिक्स लिख दें, तो बेटा मालूम है ना जो यहाँ पर होगा बी के बगल में H B H B two H six के पास या बी टू डी सिक्स कुछ भी लिख दे, तो फिर यहाँ से डी ही आ जाएगा, और एच टू ओ टू से तो ओ एच ही आएगा, या डी टू ओ टू लिख देता तो ओ डी आ जाता। हमें क्या करना है, सिन एडिशन करना है, तो देखो यहाँ यहाँ ज़्यादा हाइड्रोजन वाले के पास ओ एच और कम हाइड्रोजन के पास डी। क्लियर है कहानी बेटे। और ऐसी एक और क्वेश्चन यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये कार्बन है, ये कार्बन है, है ना, इसके ऊपर बनी बात है, आप इसको भेजोगे तो इसके ऊपर प्लस आ जाएगा। तो ये तीन कार्बन थ्री डिग्री ये पहले से हो रखा है, कोई रीअरेंजमेंट नहीं होती है। बी एच थ्री दिख रही है, एच टू ओ टू दिख रही है बेटा, इससे आएगा एच, पहले स्टेप में एच, दूसरे स्टेप में ओ एच, सिन एडिशन करना है। अब देखो बेटा इसके मामले में कैसे दिखाओगे मालूम है ना, यहीं पर अब सिन एडिशन है बेटा, अब वेज और डैश में मत लगा देना, क्यों, क्योंकि ये तो सिन एडिशन है ना, एक तरफ होगा। तो अगर आपने यहाँ पर ओ एच को लगाया है डैश पे, तो एच को भी कहाँ लगाना पड़ेगा, डैश पे। और अगर आपने ओ एच को लगाया वेज पे, तो एच को भी कहाँ लगाना पड़ेगा, वेज पे। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा बेटा, है ना, क्लियर है कहानी। इसके बाद का जो हिस्सा है मैं अभी थोड़ी देर में फिर से आपके लिए अपलोड कर दूंगा, तब तक के लिए आप इतना पढ़ते रहें, है ना। और कैसा लगा वीडियो जरूर बताएं, अच्छा समझ में आया होगा, मुझे पूरी उम्मीद है आपको। इतना पढ़ें, नोट्स बनाएं और फिर अगले पार्ट के लिए आप तैयार हो जाए। तब तक के लिए जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों, है ना, और आपका दिन शुभ हो।